अभी हम सबसे पहले श्लोक का रिसाइटेशन करेंगे।
प्रभु जी आवाज नहीं आ रही है।
ये मेरा माइक तो ऑन है प्रभु जी, आपका इधर चेक कीजिए, आपके इधर बहुत शोर हो रहा है।
आवाज आ रही है।
हम्म हाँ, यस यस।
आवाज तो आ रही है।
लेकिन डबल आवाज आ रही है, कुछ तो साउंड आ रहा है।
अभी अभी
क्लियर है, क्लियर है प्रभु जी।
हम्म आ, प्राणेश्वर गौर प्रभु जी, आपके बैकग्राउंड में बहुत सारा आवाज है, तो आप ऐसे जगह पे जाइए जहाँ पर साउंड नहीं आएगा। श्लोक क्रमांक तेरह पॉइंट बाईस। इसको फॉन्ट बड़ा करता हूँ। आप मेरे साथ साथ बोलिए। पुरुषः प्रकृतिस्थो हि
पुरुष प्रकृतिस्थो हि
भुङ्क्ते प्रकृतिजान् गुणान्
भुङ्क्ते प्रकृतिजान् गुणान्
प्रकृति जान गुणान्
कारणं गुणसङ्गस्य
कारणं गुणसङ्गस्य
कारणं गुणसङ्गस्य
सद् असद्योनिजन्मसु
सत् असत् योनि जन्मसु
सद्
उपद्रष्टा अनुमन्ता च
उपद्रष्टानुमन्ता च भर्ता
द्रष्टानुमन्ता च
भर्ता भोक्ता महेश्वरः
भर्ता भोक्ता महेश्वरः
भर्ता महेश्वर
परमात्मे इति च अपि युक्तो
परमात्मा इति च अपि युक्तो
परमात्मे इति अपि
देहस्मिन् पुरुष परः
देहेऽस्मिन् पुरुषः
देहेऽस्मिन् पुरुषः परः
मां च यो अव्यभिचारेण।
मां च अविचारेण
मां यो अभिचारेण
हम्म, अव्यभिचारेण
अविचारेण
भक्तियोगेन सेवते
भक्तियोगेन सेवते
योगेन सेवते
सगुणान् समेत एतान्
गुणान् समतीते
सगुणान् समतीत्य एतान्
ब्रह्मभूयाय कल्पते।
ब्रह्मभूयाय कल्पते।
ब्रह्मभूयाय कल्पते।
ममैवांशो जीवलोके
ममैवांशो जीवलोके
जीवलोके
जीवभूत सनातनः
जीवभूत सनातनः
भूतः सनातनः
मनः षष्ठानि इंद्रियाणि
मनः षष्ठानि इन्द्रियाणि
मनःषष्ठानि इन्द्रियाणि
प्रकृतिस्थानि कर्षति।
तानि कर्षति।
प्रकृतिस्थानि कर्षति।
सर्वस्य चाहं हृदि सन्निविष्टो
सर्वस्य चाहं हृदि सन्निविष्टो।
सर्वत्र चाहं सन्निविष्टो।
मत्तः स्मृतिर्ज्ञानम् अपोहनं च।
मत्तः स्मृतिर्ज्ञान अपमोह
ज्ञानं पोहनं च।
वेदैश्च सर्वैरहमेव वेद्यो।
वेदैश्च सर्वैरहमेव वेद्यो।
सर्वैरहमेव वेद्यो।
वेदान्तकृद् वेदविद् एव च अहम्।
वेदान्तकृद्वेद अभिचैव चाहम्।
एव।
ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा।
ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा।
प्रसन्नात्मा।
न शोचति न काङ्क्षति।
न शोचति न काङ्क्षति।
काङ्क्षति।
समः सर्वेषु भूतेषु।
सर्वेषु भूतेषु।
सर्वेषु भूतेषु।
मद्भक्तिं लभते पराम्।
मद्भक्तिं लभते पराम्।
मद्भक्तिं लभते पराम्।
भक्त्या माम् अभिजानाति।
भक्त्या माम् अभिजानाति।
यावान् याश्च अस्मि तत्त्वतः।
यावान् अक्षरास्मि तत्त्वतः।
यावान् यश्च
ततो मां तत्त्वतो ज्ञात्वा।
ततो मां तत्त्वतः ज्ञात्वा।
ततो मां तत्त्वतो ज्ञात्वा।
विशते तद् अनन्तरम्।
विशते तद् अनन्तरम्।
विशते तत् अनन्तरम्।
मन्मना भव मद्भक्तो।
मन्मना भव मद्भक्तो।
मन्मना भव मद्भक्तो।
मद्याजी मां नमस्कुरुः।
मद्याजी मां नमस्कुरु।
नमस्कुरु।
माम एव माम एवैषसि सत्यं ते।
माम एवैष्यसि सत्यते।
माम एव विश्वस्यते
प्रतिजाने प्रियो असि मे।
प्रिय प्रतिजाने प्रियोऽसि मे।
प्रतिजाने प्रियोऽसि मे।
सर्वधर्मान् परित्यज्य।
सर्वधर्मान् परित्यज्य।
सर्वधर्मान् परित्यज्य।
माम एकं शरणं व्रजः।
माम् एकं शरणं व्रज।
मामेकं शरणं व्रजः।
अहं त्वां स व्रज हाँ। अहं त्वां सर्वपापेभ्यो।
अहं त्वां सर्वपापेभ्यो।
त्वां सर्वपापेभ्यो।
मोक्षयिष्यामि मा शुचः।
मोक्षयिष्यामि मा शुचः।
मोक्षयिष्यामि मा शुचः।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण।
हाँ।
तो अभी हम अ, कल जहाँ पर रुके थे वहां से शुरुआत करेंगे।
तो माता जी जो आप कल पूछ पढ़ रहे थे वो वाले माता जी वापस अभी है क्या आज माता जी?
हाँ है ना प्रभु जी।
हाँ, तो आप यहाँ से अभी पढ़िए। हाँ, तब तक उसे उदासीन रहना चाहिए, वहाँ से शुरू कीजिए। मेरा पॉइंटर आपको दिख रहा है?
एक मिनट है प्रभु जी। मैं हाँ हाँ उदासीन रहना चाहिए ना।
हम्म, उसके आगे अभी पढ़िए। हाँ
क्या आगे बढ़ू ना प्रभु जी?
हाँ
एक मिनट हाँ। जब मनुष्य से पढ़ू, मनुष्य पढ़ू ना प्रभु जी?
हाँ, यस यस।
जब मनुष्य भौतिक शरीर के प्रति सचेत रहता है तो वह केवल इंद्रिय तृप्ति के लिए कर्म करता है, लेकिन जब वह अपनी चेतना कृष्ण में स्थानांतरित कर देता है तो
हाँ, अनम्यूट करके बोलिए वापस। हम्म, शोर आ रहा है।
लेकिन जब वह अपनी चेतना कृष्ण में स्थानांतरित कर देता है तो इंद्रिय तृप्ति स्वतः रुक जाती है। मनुष्य को इस भौतिक शरीर की आवश्यकता नहीं रह जाती है और न उसे भौतिक शरीर के आदेशों का पालन करने की आवश्यकता रह जाती है। शरीर के भौतिक गुण कार्य करेंगे, लेकिन आत्मा ऐसे कार्यों से पृथक रहेगा। वह किस तरह पृथक होता है? वह न तो शरीर का, प्रभु जी दिख नहीं रहा,
एक मिनट, हाँ अभी
नहीं दिख रहा।
नहीं, शेयरिंग तो क्या, एक मिनट वापस शेयर करो, एक मिनट।
शरीर का आगे से नहीं आ रहा है।
एक मिनट। हाँ, वो मुझे स्क्रॉल करना होगा, यस।
हाँ, शरीर का
वो करना चाह।
शरीर का भोग करना चाहता है, न उनसे न उससे बाहर जाना चाहता है। इस प्रकार दिव्य पद पर स्थित भक्त स्वयमेव मुक्त हो जाता है। उसे प्रकृति के गुणों के प्रभाव से मुक्त होने के लिए किसी प्रयास की कोई आवश्यकता नहीं रह जाती।
हाँ, अभी यहाँ पर रुकिए माता जी।
ओके।
तो हाँ, तो यहाँ पर अभी आ, हम देख रहे हैं कि आ, जो अर्जुन ने सवाल पूछा कि जो व्यक्ति गुणों से पार हो जाएगा उसके क्या लक्षण है, तो हमने कल चर्चा किया कि प्रकाशम च प्रवृत्तिम च, कि अगर प्रकाश मतलब कोई सत्वगुण अचानक से आ जाता है तो उससे वो ना तो खुश होता है और ना घृणा करता है। वैसे रजोगुण अगर अचानक से आ जाता है तो उसको वो ना तो खुश होता है ना तो घृणा करता है। तो इसका मतलब क्या है कि वो उसका जो कार्य है, भक्तिमय कार्य है, वो जारी रखता है उसकी ये शक्ति अनुसार, और गुण अपने कार्य करते रहते हैं। तो कल हमने विस्तार में चर्चा किया कि जब हम जपा करते हैं तो हमें जपा में नींद आती है, तो फिर हम उस नींद को पहले पहचानते हैं। तो जो भक्त तीन गुणों को जानता है तो वो पहचानेगी अभी मुझे नींद आ रही है, तो इसका मतलब कि अभी मुझ पर तमोगुण कार्य कर रहा है। तो जो व्यक्ति ये पहचान सकता है तो वो सत्वगुण में है।
क्योंकि सतोगुण का लक्षण है कि ज्ञान होता है हमें। तो फिर उस ज्ञान होने के बाद फिर वो क्या करता है कि अपनी जागरूकता और बढ़ाता है, अपना ध्यान और बढ़ाता है, और ध्यान लगा के और जप करता है। तो इस तरह से वो उस गुण को पार कर लेता है। फिर ये तो हो गया कि खुश नहीं होता करके, लेकिन घृणा क्यों करता है? जैसे अभी हम देखते हैं कि तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हमें भक्ति में प्रगति करना है तो हमें सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण के पार होना चाहिए। तो सतोगुण के अगर हमें पार होना है, इसका मतलब, इसका अर्थ ये भी होता है कि सतोगुण भक्ति के लिए अनुकूल नहीं है। तो ये सच है। तो आपको उसका उदाहरण देता हूं मैं। तो अ, मेरे एक अ, प्रिय भक्त मतलब फ्रेंड थे, तो तो उनके एक चाचा है, तो वो ब्राह्मण परिवार से, मतलब उनका रिश्ता है या वो ब्राह्मण परिवार से ही है। ब्राह्मण मतलब गुणों से नहीं, जन्म से ब्राह्मण। तो फिर अ, ये मेरे मित्र बहुत ही उत्साही भक्त है, तो उन्होंने, तो उनको किसी, मुझे ठीक से याद लेकिन किसी महाराज का महाप्रसाद मिला उन्हें। तो हम जानते हैं कि जो प्रभुपाद के शिष्य या महाराज जो है, गुरु महाराज, उनका प्रसाद कितना महत्वपूर्ण रहता है। तो अगर हम किसी वैष्णव का या हमारे गुरु महाराज का उच्चिष्ट खाएंगे तो हम तुरंत भक्ति में प्रगति कर जाएंगे। तो ऐसा कहा है कि वैष्णव पदधूलि, वैष्णव पदजल, वैष्णव उत्तिष्ठ इति तीन महाबल, ऐसा है। तो ऐसा जो बहुत ही दुर्लभ चीज है कि किसी वैष्णव का खाया हुआ प्रसाद, महाप्रसाद, वो मेरा मित्र उनके चाचा को देने वाला था। तो उनके जो चाचा है वो ब्राह्मण परिवार से है। तो आप जानते हैं कि जो ब्राह्मण होते हैं तो ब्राह्मण का लक्षण कहते हैं कि स्वच्छता, तो ब्राह्मण सत्वगुण में होते हैं, तो वो स्वच्छ रहते हैं, वेदों का पठन पाठन करते हैं, अध्ययन करते हैं, यज्ञ दान दान आदि करते हैं। तो इसलिए अभी भगवद गीता भी हम पढ़ेंगे तो भगवद गीता में सत्रहवें अध्याय के दसवें श्लोक में भगवान बताते हैं कि तमोगुणी आहार क्या है। तो उसमें एक तमोगुणी आहार का लक्षण है कि झूठा। तो किसी का झूठा खाना ये तमोगुण में आता है। तो इसलिए हमें हमारा प्लेट में अलग खाना चाहिए, एक साथ मिलकर एक ही प्लेट में नहीं खाना चाहिए। तो इसलिए किसी का झूठा खाना ये तमोगुण में है, तो इसलिए हमें किसी का झूठा नहीं खाना चाहिए जो प्रसाद नहीं है वो। लेकिन प्रसाद के संदर्भ में ऐसा नहीं है। तो प्रसाद भी अगर तो भी हम ऐसा झूठा नहीं करते क्योंकि ऐसा, लेकिन फिर भी जो महान वैष्णव का उच्चिष्ट है वो तो बहुत ही दिव्य होता है। तो लेकिन ये जो मेरे मित्र के चाचा थे, तो उन्होंने कहा ये तो उसने उनको बताया कि चाचा देखो ये हमारे गुरु महाराज का महाप्रसाद है। तो बोला क्या, महाप्रसाद, इसका क्या अर्थ होता है कि उन्होंने खाया हुआ प्रसाद। बोले झूठा, किसी का झूठा बचा हुआ मुझे नहीं चाहिए, तो उसने लिया ही नहीं। तो उसने उसको अस्वीकार कर लिया। तो अभी हम इतना तरसते हैं फिर भी हमें मिलता नहीं है, और उसको मिला लेकिन उसने अस्वीकार कर दिया। तो उसने अस्वीकार क्यों किया? क्योंकि उसको लगा कि झूठा अन्न खाना मतलब ये क्या है, तमोगुण की क्रिया है, हमें खाना नहीं चाहिए। तो उसको मालूम नहीं होगा तमोगुण सतोगुण क्या है, लेकिन उसने उसको खाया नहीं। तो इसलिए यहाँ पर हम देखते कि ये जो सतोगुण है उसमें था, इस सतोगुण के कारण उसने उसको स्वीकार नहीं किया, तो उसका प्रगति पीछे रह गया। तो इस तरह सतोगुण है वो भी हमारे भक्ति में बाधा करता है। तो इसलिए जो गुणों के पार हो चुका है, गुणातीत है, तो वो सतोगुण रजोगुण तमोगुण को पहचानता है और उसको सही तरह से समझ सकता है कि अभी इसका कैसा उपयोग करना चाहिए भक्ति में प्रगति करने के लिए। इसलिए यहाँ पर प्रभुपाद जी कह रहे हैं कि एक मिनट, कि लेकिन आत्मा ऐसे कार्य से पृथक, वो किसी तरह पृथक होता है, वो ना तो शरीर का भोग करना चाहता है ना उससे बाहर जाना चाहता है। तो इसलिए वो क्या करता है कि जब जैसे हमें हम भक्त लोग भी हैं तो हम क्या करते हैं, हम अभी गुणों में ही है, लेकिन फिर भी हम गुणों का इस्तेमाल कैसे करते हैं कि जब अभी रात हो रही है, तमोगुण हो रहा है, तो उससे हम सो जाते हैं। तो अगर हम अच्छी नींद लेंगे तो फिर ये नींद तो तमोगुण में हो गई, लेकिन ये तमोगुण में ली हुई नींद जो है, जिस जो तमोगुण में ही होनी चाहिए, तो वो लेने से फिर हम दूसरे दिन जो है अच्छी तरह से ध्यान ला के भगवान का नाम जप कर सकते हैं, क्लास सुन सकते हैं। तो इसलिए हालांकि ये तमोगुण है लेकिन हमने उसको भगवान के सेवा में लगा दिया। तो इस तरह से, तो वैसे रजोगुण में हमको कार्य करने की इच्छा होती है, ये करो, ये इच्छा है मेरी, वो इच्छा है, मुझे ये करना है, वो करना है, तो ये भौतिक इच्छा है। तो भक्त लोग क्या करते हैं कि इस इच्छा को वो बदल देते हैं। किसी को बहुत इच्छा है कि मुझे लोगों को खाना खिलाना है, मेरा नाम होना चाहिए, तो फिर हम उस व्यक्ति को क्या बोलते हैं, जैसे सब, सब भक्त लोग हैं तो जो बड़े बड़े सेठ लोग हैं या जो मारवाड़ी लोग हैं या तो वो बड़ा बड़ा दान करते हैं और उनका प्लेट लगाते हैं कि ये प्याऊ डैश डैश मल अग्रवाल ऐसा ऐसा करके डोनेट किया हुआ है करके। तो उस व्यक्ति को इच्छा है अपना नाम कमाने की, और नाम कमाना है रजोगुण में, लेकिन उसने वो दान जो भक्त ने क्या किया, उसका वो जो दान था वो भौतिक लोगों के बजाय भक्तों के लिए किया। तो इसलिए वही जो दान था या जो नाम था उसका जो रजोगुण में था, उसको उसने भक्तों ने उसको सही तरह से इस्तेमाल करके उसको शुद्ध भक्ति में लगा दिया।
तो ये हो गया रजोगुण का। वैसे सतोगुण का हम देते हैं, सुबह हम जल्दी उठते हैं, उस समय सतोगुण होता है, हमारा ध्यान अच्छा लगता है, तो उस समय हम क्या करते हैं, उससे हम एक्सरसाइज नहीं करते, हम उस समय नाम जप करते हैं। तो सुबह का समय हर किसी के लिए अच्छा होता है, एक्सरसाइज के लिए अच्छा होता है, योगा के लिए अच्छा होता है, पढ़ाई के लिए अच्छा होता है। और जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स है, जैसे मैं भी इंजीनियरिंग करने का, तो समय में सुबह उठ के पढ़ाई करने का, क्योंकि पढ़ाई के लिए अच्छा रहता है। तो लेकिन जो भक्त लोग हैं वो सुबह सुबह भौतिक पढ़ाई नहीं करते, अगर वो पढ़ भी रहे तो सुबह सुबह नाम जप करते हैं, गुरु पूजा करते हैं, भागवतम क्लास अटेंड करते हैं। और जो भौतिक पढ़ाई है जो सतोगुण में करनी चाहिए वो दोपहर को करता है, किसी और समय करते हैं ऐसा कर, या फिर नौ बजे के बाद करते हैं। तो इस तरह से सतोगुण को हमने त्यागा नहीं, तो उसका सही इस्तेमाल किया। तो इसलिए हम देख रहे हैं कि अभी हमारा जीवन व्यतीत हो रहा है, तो हर रोज सुबह आ रही है यानी सतोगुण आ रहा है एक उदाहरण के लिए, दोपहर आ रहा, दोपहर मतलब हो रही है तो रजोगुण आ रहा है, शाम हो रही है या रात हो रही है तो तमोगुण हो रहा है। तो इसलिए अरे सुबह हो गई तो इससे हम उससे घृणा नहीं करनी चाहिए कि अरे सुबह हो- या अरे रात हो गई, मतलब एग्जाम रात हो गया, रात हो गई, अभी सोना पड़ेगा, अभी कैसा होगा, अभी मेरा भक्ति कैसा होगा, तो उस समय फिर अभी मुझे पढ़ना है लेकिन अभी मैं पढ़ने के बजाय सो जाता हूँ, क्योंकि उससे, क्योंकि अभी ये तमोगुण आया तो उसका मुझे सम्मान करना चाहिए, तो इसलिए मैं सो जाता हूँ। तो इसलिए उसने घृणा नहीं की। वैसे ही सुबह अरे अभी कल सुबह होगी सत्वगुण आएगा, तो इसलिए वो ज़्यादा कुछ भी नहीं होता है। तो क्योंकि मुझे पता है कि मुझे सत्वगुण आया तो लेकिन मुझे अभी उसको रनिंग के लिए नहीं इस्तेमाल करना है या बॉडी बिल्डिंग के लिए नहीं करना है, तो मुझे भगवान की भक्ति के लिए। इस तरह से हर एक गुण को वो भक्ति में पहले पहचानता है कौन सा गुण है, और फिर बाद में उस गुण के हिसाब से वो भक्तिमय कार्य वो करता है। तो ये हो गया सुबह, दोपहर और शाम के बारे में। तो वैसे ही हम देखते हैं कि जो भक्तों में भी अलग प्रकार के भक्त होते हैं, कोई बहुत बुद्धिमान होते हैं, अच्छा प्लानिंग करते हैं, तो फिर उनको मैनेजमेंट की सेवा दी जाती है, प्लानिंग की सेवा दी जाती है, या टीचिंग की सेवा, या मतलब जो भी सेवा है दी जाती है। फिर जो कुछ कुछ भक्त पैसे जमा करने में बहुत होशियार होते हैं, वैश्यवृत्ति के होते हैं, तो वैश्यवृत्ति तो तमोगुणी और रजोगुण की एक्टिव, तमोगुण रजोगुण एक्टिविटी है, लेकिन फिर ऐसे भक्तों को हम फंड कलेक्शन में लगाते हैं, है ना। तो पैसा वो जमा करे लेकिन वो भक्ति में कार्य हो गया। तो इस तरह से अरे ये पैसे जमाने वाला भक्त, ये पैसे जमा करने वाला भक्त है, हमेशा पैसे जमा करता है, तो ऐसा उनके जो अधिकारी है उससे घृणा नहीं करते, तो उसको बोलते कि ठीक है आपको पैसे जमा ही करना है तो आप भगवान के लिए जमा कीजिए, या आपको पैसा गिनना अच्छा लगता है तो आप फिर मंदिर में अकाउंटिंग के डिपार्टमेंट में सेवा कीजिए, इस तरह से। तो कोई को साफ सफाई की इच्छा है तो उस तरह से हम करते हैं शुरुआत में, फिर बाद में आगे और भी सब चीजें करते हैं। लेकिन इस तरह से जो सिद्ध पुरुष है या फिर जो गुणातीत होना चाहता है तो वो भी इस प्रक्रिया द्वारा गुणातीत हो सकता है, ऐसा प्रभुपाद जी इसमें कह रहे हैं। तो ये जो लक्षण है ये सब, तो ये जो बाईसवां श्लोक है तो इसमें आचार्य भी कह रहे हैं कि ये जो लक्षण है कि आ, प्रकाश प्रवृत्तिम च, तो ये जो लक्षण, ये सब आंतरिक लक्षण है, तो ये किसी बाहर वाले को पता नहीं चलेंगे। तो इसलिए वो आंतरिक लक्षण, तो जो व्यक्ति जैसे अभी आ- हम खुद है, तो हम में तमोगुण आ रहे हैं हमको पता चलेगा, किसी और को नहीं पता चलेगा अंदर से। तो ये आंतरिक लक्षण है। और वैसे ही तो इस आंतरिक लक्षण से हम पहचान सकते हैं कि हम खुद गुणातीत है कि नहीं, या फिर कोई और व्यक्ति गुणातीत है कि नहीं, वो उसको पूछना पड़ेगा, क्योंकि वो आंतर आंतरिक लक्षण है ये वाला लक्षण। और <clears throat> फिर उसके बाह्य लक्षण क्या है जो दिख सकते हैं प्रैक्टिकली, हमको दिखता है बाहर से कि हाँ ये इसका लक्षण है, उसको हम टेस्ट कर सकते हैं। तो वो कौन कौन से लक्षण है जिससे हम जान सकते हैं कि ये व्यक्ति गुणातीत है, तो वो अभी आगे हम पढ़ेंगे। तो माता जी अभी इसके आगे आप पढ़िए।
हाँ।
अगला अगला प्रश्न, एक मिनट थोड़ा नीचे ना।
अगला
हाँ
अगला प्रश्न दिव्य पद पर आसीन व्यक्ति के व्यवहार व्यवहार के संबंध में है। भौतिक पद पर स्थित व्यक्ति शरीर को मिलने वाले तथाकथित मान तथा अपमान से प्रभावित होता है, लेकिन दिव्य पद पर आसीन व्यक्ति कभी ऐसे मिथ्या मान तथा अपमान से प्रभावित नहीं होता। वह कृष्ण भावनामृत में रहकर अपना कर्तव्य निभाता है और इसकी चिंता नहीं करता कि कोई व्यक्ति उसका सम्मान करता है या अपमान।
हाँ, एक मिनट रुकिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब हम भक्ति करते हैं तो अभी ये साधक भक्त की बात कर रहा हूँ मैं। तो ये जैसे मैंने कल चर्चा की कि जब हम शुद्ध भक्ति कर रहे हैं दस मिनट के लिए, तो फिर हम दस मिनट के लिए शुद्ध भक्त है। तो इसलिए अगर हम दस मिनट के लिए इसको समझेंगे या ये करेंगे तो हम उस शुद्ध भक्ति करेंगे। वैसे जो शुद्ध भक्त हमेशा ऐसा करता है, तो समझने के लिए आप उसको दोनों तरह से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर प्रभुपाद जी कह रहे कि जो दिव्य पद पर आसीन है तो वो क्या करता है कि उसका जो व्यवहार है वो क्या है कि उसका वो कार्य करते रहता है। अगर कोई उसका सम्मान करेगा तो भी वो उसका कार्य करेगा, और उसका अगर वो अपमान करेगा तो भी वो उसका कार्य करेगा। तो यहाँ पर अभी कहा गया है कि सम्मान और मान, तो ये शारीरिक स्तर पर होता है। तो इसलिए इसे हम देखते हैं कि अभी हम सब लोग मिले हैं तो फिर मैंने बोला सबको मेरा प्रणाम, वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णव। तो ऐसा मैंने सबको झुककर प्रणाम किया। तो झुककर प्रणाम किया मतलब क्या, आपको सम्मान दिया ना।
और वैसे ही आपने भी उसको रिटर्न किया, आपने भी, आप भी झुक गए, तो आपने भी सम्मान दिया। तो इसलिए जो मान सम्मान शरीर से मिलता है तो उससे वो प्रभावित नहीं होता है। तो अगर बहुत सम्मान करेंगे, बहुत मान करेंगे, तो वो अपना कार्य बंद कर देगा ऐसा नहीं, उसका कार्य जारी रखेगा। और अगर कोई कार्य वो कर रहा है, उससे अगर अपमान भी हो रहा है उसका, तो भी वो कार्य छोड़ेगा नहीं, वो कार्य चालू रखेगा। तो उसके दो उदाहरण आपको बताता हूँ मैं। जैसे अभी एक हमारे एक मतलब मैं व्यक्तिगत रूप से बताना चाहता हूँ कि हमारे मंदिर में हिज ग्रेस रासा विग्रह प्रभु जी है, तो वो बहुत बड़े मतलब वो वीआईटी कॉलेज जो है, बहुत बड़ा कॉलेज है पूना में, उसके डायरेक्टर है और साथ साथ तो बहुत बड़े काउंसलर भी है। तो मतलब उनके अंडर एटलीस्ट चार पाँच हज़ार स्टूडेंट हो गए और वो भी इंजीनियरिंग कॉलेज के डायरेक्टर है। तो लेकिन मैंने देखा है कि वो इतने बड़े मतलब डायरेक्टर ऑफ वीआईटी कॉलेज में बहुत बड़ा कॉलेज है, तो ऐसे बड़े व्यक्ति पद, बड़े पद होने पर भी मैं जब 2013-14 में आने का, तो वो कुंज बिहारी में क्या करने की हर शनिवार रविवार आके, रविवार को संडे फिश होता है, जैसे आज आज रविवार है तो संडे फिश होता है, तो संडे फिश में सब लोग नए लोग आते हैं और अपना प्रसाद लेके चले जाते हैं, लेकिन प्लेट नहीं धोते। तो फिर वो खुद व्यक्तिगत रूप से हर एक प्लेट को साबुन लगा के धोने के, और ऐसा उनका पूरा टीम था। तो फिर अभी कोई वीआईटी का स्टूडेंट भी बहुत सारे भक्त है और कुछ नए लोग भी हैं वीआईटी के, वो प्रोफेसर जो है ये सब, और ये डायरेक्टर है, मतलब मेन डीन एंड डायरेक्टर है। तो फिर उनके कॉलेज से वो स्टूडेंट आके देखे, बोले यार ये क्या सर, ये आपका क्या हो गया, आप पीएचडी है, आप इतने गोल्ड मेडलिस्ट है, आप डायरेक्टर है, और यहाँ पर आप दूसरे लोगों के, जैसे गरीब लोग है, कोई भिखारी है, कोई मध्यम वर्गीय है, ऐसे सब लोग आप झूठा प्लेट धो रहे हैं। तो ऐसा करके उनका अपमान भी कर सकता है ना, या उनके लिए वो कार्य करना अपमानजनक है। तो लेकिन इतने बड़े पद के व्यक्ति को भी ऐसा नम्र कार्य वो कर रहा है, तो जाहिर है कि उसका लोग, कुछ लोग तो अपमान करेंगे। भक्त लोग सम्मान करेंगे, अरे इतना नम्र भक्त है, लेकिन दूसरे कर्मी लोग या जो लोग उनसे ईर्ष्या करते हैं वो तो ले ये देख क्या है, पागलपन कर रहे हैं ऐसा। तो लेकिन फिर भी वो अपना कार्य कर रहे हैं और वो बहुत उत्साह से कर रहे हैं। तो इस तरह से मान हो या अपमान हो तो वो व्यक्ति कार्य करता है। उसी तरह हम जब डोनेशन मांगने जाते हैं या फिर हम भगवत गीता देने जाते हैं कि यार आप सब लोग भगवत गीता पढ़ो, तो बहुत से लोग बोलते हैं हमको नहीं चाहिए, तुम क्या ये सब कर रहे हो, ऐसा बहुत जगह हमारा अपमान होता है, है ना। या बोलते हैं, ये क्या तुमने सब अभी पढ़ाई छोड़ के काम धंधा छोड़ के ये सब कर रहे हैं, तो ऐसा हर जगह अपमान होता है। तो लेकिन इस अपमान से भक्त जो है वो मतलब हिलते नहीं है, वो अपना कार्य जारी रखते हैं। तो इस तरह से जो व्यक्ति है वो अपना कार्य, तो हम भी उस पद पर है, ऐसा प्रभुपाद जी कह रहे हैं। तो अभी आगे वह उन बातों को माता जी पढ़िए। हम्म।
वह दिख नहीं रहा प्रभु जी, एक मिनट। हाँ, वह उन बातों को स्वीकार कर लेता है जो कृष्ण भावनामृत में उसके एक मिनट उसके कर्तव्य के अनुकूल है, अन्यथा उसे किसी भौतिक वस्तु की आवश्यकता नहीं रहती, चाहे वह पत्थर हो या सोना। वह प्रत्येक व्यक्ति को जो कृष्ण भावनामृत के संपादन में उसकी सहायता करता है, अपना मित्र मानता है और वह अपने तथाकथित शत्रु से भी घृणा नहीं करता। वह वह समभाव वाला होता है और सारी वस्तुओं को समान धरातल पर देखता है, क्योंकि वह इसे भलीभांति जानता है कि उसे इस संसार से कुछ भी लेना देना नहीं है। उसे सामाजिक तथा राजनैतिक विषय तनिक भी प्रभावित नहीं कर पाते। अपने लिए कोई कर्म
क्योंकि नहीं क्योंकि हाँ।
क्योंकि वह क्षणिक उथल पुथल तथा उत्पातों के स्थित से अवगत रहता है। वह अपने लिए कोई कर्म नहीं करता। कृष्ण के लिए वह कुछ भी कर सकता है, लेकिन अपने लिए वह किसी प्रकार का प्रयास नहीं करता। ऐसे आचरण से मनुष्य वास्तव में दिव्य पद पर स्थित हो सकता है।
हम्म हाँ, हाँ, तो इसलिए अभी इसके आगे प्रभुपाद जी कह रहे कि ये हो गया मान और सम्मान, वैसे प्रशंसा। तो जो प्रशंसा होती है वो मुख से होती है। क्या प्रभु जी आप कितने महान भक्त है, आप इतने जल्दी आप भक्ति चालू कर दिए। जैसे हमारे कुणाल प्रभु जी अभी है, तो कल वो कंपनी में ऑन ड्यूटी हमारा क्लास अटेंड किए। हालाँकि वो भक्ति शास्त्री ऑफिशियली नहीं करे, फिर भी उनका इतना उत्साह है कि हम सबको उत्साह देने के लिए, और आ, वो खुद व्यक्तिगत रूप से आते हैं, उनको भी खुद बहुत इच्छा है गीता जानने के लिए, तो खुद से ही वो आ रहे हैं। तो ये बहुत ही प्रशंसनीय चीज़ और बहुत ही असाधारण चीज़ है। तो इस तरह से तो वैसे ही जो हम भक्त आ, तो बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी, आप आते रहिए। <laughs> और बाकी आप सब लोग भी है। तो अभी मैं तो ब्रह्मचारी हूँ, या हमारे सुमंगल सखा ब्रह्मचारी है, तो हम फुल टाइम डेडिकेटेड, तो हमारा यही काम है। लेकिन बाकी सब गृहस्थ है, तो कि कोई दादी है तो उनको बच, मतलब उनके पोतों का ध्यान देना है, कोई माता जी को कुकिंग करना है, कोई गृहस्थ है, कोई जॉब है, कोई घर का सामान पेंडिंग है, मतलब काम पेंडिंग है, राशन भरना है रविवार को, एक ही दिन मिलता है छुट्टी का। तो इतने सारे कार्य है करने के लिए। लेकिन फिर भी वो क्या करते हैं कि भक्ति में जो भी अनुकूल है उसको करते हैं और जो प्रतिकूल है उसका प्रतिकार। तो इसलिए हमारा मित्र भी है, लेकिन अगर वो भक्ति नहीं कर रहा है तो उसका हम संग नहीं करते हैं, क्योंकि अगर हम मित्र से संग करेंगे तो अरे वो मेरा दोस्त है, इतना क्लोज है, लेकिन फिर वो बोलेगा चलो मूवी देखने जाते हैं आज संडे है, फिर चलो हम जाते हैं शराब पीने के लिए। तो इसलिए जो हालाँकि उसका मित्र है या था, तो लेकिन वो भक्ति के लिए प्रतिकूल है, इसलिए उसका वो उसको दूर रहता है, उसको उसको लेना देना नहीं है। लेकिन वही अगर जो शत्रु भी है, लेकिन अगर वो उसको इंटरेस्ट है भक्ति में, तो उसको वो मदद करेगा, उसको बुक देगा या उसके सेवा करेगा। तो इस तरह से जो भी हमारे जिंदगी में हो रहा है तो उसमें आपको बुरा नहीं मानना और अच्छा भी नहीं मानना है, जो आपका काम का है उसको करना है। तो इसीलिए एक शब्द में अगर हम कहेंगे तो जो गुणों से पार व्यक्ति तो वो काम से मतलब रखता है। तो जिस चीज से उसका काम पूरा होगा वो उसको समय देगा, जिससे उसका काम पूरा नहीं होगा, मतलब काम मतलब खुद का काम नहीं, खुद के लिए नहीं, भगवान के लिए, इस तरह से। तो जो इतना बड़ा डायरेक्टर है वो कभी झुकेगा नहीं, लेकिन भगवान के लिए झुकता है और डोनेशन भी माँगता है, इस तरह से। तो लग इतना बड़ा आदमी होकर भीख मांग रहे हैं <laughs> ऐसा कोई बोल सकता है। तो लेकिन वो भीख एक्चुअली जो व्यक्ति दे रहा है उसी का फायदा है, उनका तो उनके पास बहुत सारा है दरअसल। इसलिए हम भक्त भगवान के लिए हम कुछ भी कर रहे हैं, भगवान के लिए हम बर्तन भी धो रहे हैं, भगवान के लिए हम क्लास भी कर रहे हैं, और भगवान के लिए हम देखते हैं बहुत सारे प्रचारक जो है, जैसे हम देखते हैं कि हम्म, अ, सिंगापुर, तो सिंगापुर में ये कंठी माला, धोती कुर्ता, शेवन हेड अगर आप जाएँगे तो आपको जेल में डाल देंगे। तो वहाँ पर ये सब चीज मतलब अ, नहीं कर सकते। तो इसलिए फिर वहाँ पर भक्त लोग शर्ट पैंट पहन के थोड़ा बाल उगा के जाते हैं। फिर लोग बोले अरे आप ऐसे कैसे भक्त है, कंठी माला नहीं पहन रहे, शेविंग नहीं कर रहे और जा रहे। तो लेकिन भगवान प्रसन्न किससे हो गए, जब वो व्यक्ति भक्त बनेगा तब। तो इसलिए उसके लिए जो भी जरूरी है वो कर रहे हैं। <laughs> इसलिए इस तरह से ये हम जो हमारे गुरु ने कहा है और जो भगवान को अच्छा लगता है हम वही करेंगे, और जो मतलब धर्म मतलब आध्यात्मिक धर्म के हिसाब से सही है वही हम करेंगे, तो फिर भगवान प्रसन्न वगैरह हम गुणातीत हो जाएँगे। तो इसमें और एक उदाहरण मुझे ध्यान में आया कि जैसे युधिष्ठिर महाराज भी है, तो हालाँकि वो बहुत बड़े भक्त है, लेकिन जब भगवान उनको बोला कि झूठ बोलो कि अश्वत्थामा मर गया करके, तो उन्होंने उस समय बोला कि अश्वत्थामा मरो, तो मतलब जो हाथी अश्वत्थामा वो मर गया, ऐसा उन्होंने कहा। लेकिन उनको क्योंकि हमेशा वो जिंदगी भर सच ही बोले, लेकिन कभी उन्हें झूठ नहीं बोला, लेकिन अभी भगवान ने बोला कि झूठ बोलो, तो फिर वो उसमें कतर गए, इसलिए भगवान ने उस समय शंख बजा दिया। तो इसलिए युधिष्ठिर महाराज ने बोला कि अश्वत्थामा हतो हुआ, लेकिन फिर बाद में बताया कि जो हाथी, एक हाथी था उसका नाम अश्वत्थामा ही था, तो वो हाथी जो अश्वत्थामा वो मर गया, ऐसा उन्होंने बोला। तो लेकिन जब उन्होंने ऐसा बोला तब भगवान ने शंख बजा दिया। तो इसलिए जो द्रोणाचार्य ने क्या सुना कि अश्वत्थामा मर गया करके, तो इसलिए फिर वो बैठ जाते हैं, फिर उनका हत्या होता है। तो इस तरह से ये झूठ नहीं बोलने के कारण जो है उनका रथ, जो युधिष्ठिर महाराज का रथ हमेशा जमीन से ऊपर रहने का, लेकिन ये झूठ उन्होंने नहीं बोला, इसलिए उनका रथ जमीन पर आ गया।
तो इसलिए झूठ बोलना ये तमोगुण की क्रिया है। <laughs> लेकिन जब आपको इस तीनों गुणों से पार जाना है तो इसलिए आपको हो सकता है झूठ भी बोलना पड़े, आपको रजोगुण कार्य भी करना पड़े, सतोगुणी कार्य भी करना पड़े, या कुछ भी करना पड़े। तो लेकिन वो जो कार्य है अगर वो गुरु ने आपको अधिकृत किया है तो फिर वो आपको गुणों के पार लेके जाएगा। तो इसलिए जहाँ तक हो सके हमें ज्यादा सोचना नहीं चाहिए, तो पूरी तरह से जो गुरु पर है उसको फॉलो करना चाहिए। तो भगवान ने कहा अर्जुन को सबको मार दो, तो वो बोला कि उन कैसे मारो, तो मेरे पेरेंट है, ये तो मेरे चाचा है, ये तो श- शाला संबंधा संबंधी न था ऐसा करके। लेकिन फिर भगवान ने उनको समझा, तो फिर उन्होंने लड़ाई की ऐसा। तो इस तरह से हमें शरणागत होके जाना चाहिए। अभी हम आगे बढ़ेंगे। <clears throat> अभी छब्बीसवां श्लोक। <clears throat> तो मैं उसका दूसरा भी ओपन करता हूँ। तो चौदह पॉइंट, एक मिनट, शेयर स्क्रीन, कोई सवाल पूछ रहा है, एक मिनट, छब्बीस, कोई सवाल पूछ रहा है माता जी?
नहीं प्रभु जी, पढ़ने के लिए किया।
अच्छा हाँ, ठीक है माता जी, हम पहले उच्चारण करेंगे फिर हम, आप पढ़िए। चौदह पॉइंट छब्बीस, अभी हमने इसको रिसाइट भी किया है। माम च यो अव्यभिचारेण
मां चयोपि
मां च यो अभिचारेण
भक्ति योगेन सेवते
भक्ति
भक्तियोगेन सेवते
सगुणान् समेतत् एतान्
स गुणान् समिते एतान्
तान्
ब्रह्म भूयाय कल्पते।
ब्रह्मभूय।
ब्रह्मभूयाय कल्पते।
हाँ माता जी, अभी आप इसका अनुवाद पढ़िए।
जी प्रभु जी। जो समस्त परिस्थितियों में अविचलित भाव से पूर्ण भक्ति में प्रवृत्त होता है, वह तुरंत ही प्रकृति के गुणों को लांघ जाता है और इस प्रकार ब्रह्म के स्तर तक पहुँच जाता है।
हम्म, यस। तो अभी हम इसका अनुवाद भी पढ़ेंगे, सॉरी तात्पर्य भी पढ़ेंगे, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ।
पासवर्ड करूँ?
हाँ एक मिनट, मैं इसको शेयर करता हूँ तो सबको एक साथ।
बुक है प्रभु जी।
हाँ तात्पर्य, हाँ, अभी पढ़िए माता जी।
यह श्लोक अर्जुन के तृतीय प्रश्न के उत्तर स्वरूप है। प्रश्न है, दिव्य स्थिति प्राप्त करने का साधन क्या है? जैसा कि पहले बताया जा चुका है, यह भौतिक जगत प्रकृति के गुणों के चमत्कार के अंतर्गत कार्य कर रहा है। मनुष्य को गुणों के कर्मों से विचलित नहीं होना चाहिए। उसे चाहिए कि अपनी चेतना ऐसे कार्यों में न लगाकर उसे कृष्ण कार्यों में लगाए।
हाँ माता जी एक मिनट रुकिए।
कृष्ण कार्य भक्ति एक।
हाँ रु- हाँ, एक मिनट एक मिनट। <clears throat> तो यहाँ पर अभी भगवान क्या कह रहे हैं कि आ, अभी अर्जुन ने आ, सवाल पूछे भगवान को कि आ, जो गुणातीत व्यक्ति है तो उसके लक्षण क्या है। तो भगवान ने लक्षण बताए बाईसवें श्लोक में, आंतरिक लक्षण। फिर तेईस, चौबीस, पच्चीस में भगवान ने उसके बाह्य लक्षण बताए। और फिर अर्जुन यहाँ पर पूछते हैं कि कथम च एतान गुणान अतिवर्त, तो किस तरह से वो व्यक्ति इस गुणों के पार होता। तो ये प्रश्न अभी अर्जुन ने पहली बार पूछा है। तो फिर अभी गुणों को पार कैसे होता है वो व्यक्ति, ये हमको भगवान बता रहे हैं। तो इसलिए अभी ये अर्जुन किसके लिए सवाल पूछ रहे हैं? हमारे लिए सवाल पूछ रहे हैं। तो अर्जुन पूछ रहा है कि जो त्रिगुण के पार हो चुका है व्यक्ति, वो कैसे पार हुआ। तो यहाँ पर त्रिगुण के पा- त्रिगुणों को पार किसको करना है? ह- हमें करना है कि नहीं? <clears throat> तो इसलिए यहाँ पर अर्जुन पूछ रहे कि भाई हमारे लिए सवाल पूछ रहे कि भाई अभी मैं इस गुण में फंस चुका हूँ, कभी सत्व गुण कभी रजोगुण कभी तमोगुण मुझे पागल कर रहे हैं, तो अभी मुझे उससे पार होना, तो फिर मुझे क्या करना चाहिए। तो इसलिए फिर मुझे क्या करना चाहिए, मुझे कुछ मालूम नहीं है। तो फिर मैं जिसने वो कर चुका है उसको पूछते कि क्या करना चाहिए। जैसे किसी ने अगर गाड़ी पहली बार खरीदी हो तो फिर वो पूछता है कि अरे गाड़ी को खरीदने के लिए कौन सी, खरीदने के बाद फिर उसको कैसे चलाना चाहिए, कौन सा रास्ता सेफ है, आरटीओ का ऑफिस कहाँ पर है, एलआईसी कहाँ भरना है है ना, फिर क्या क्या समस्या आते हैं, कहाँ पर चोर गुंडे है बदमाश है उस एरिया में नहीं जाना है, या फिर उसकी सर्विसिंग इस तरह से हम सब पूछते हैं। तो जिसने ऑलरेडी कार ली है हम उससे गाइडेंस लेते हैं। वैसे ही अभी जो व्यक्ति ऑलरेडी गुणों के पार हो चुका है तो उसको ही हम अनुसरण करेंगे। तो इसलिए अर्जुन ने सवाल पूछ रहे कि जो गुणों को अनुसरण कर चुका है उसने कैसा रास्ता अपनाया कि वो गुणों से पार हो गया, वही रास्ते पे हम चलेंगे। तो इसलिए वो हम हमारे लिए पूछ रहे कि हमको अगर गुणों के पार जाना है तो हमें क्या करना होगा। तो इसलिए कोई तीसरे व्यक्ति की बात नहीं हो रही है कि एक कोई तो गुणातीत व्यक्ति वो गुणातीत हो गया तो कैसे हो गया, हम हमको कुछ क्या मतलब। <laughs> ऐसा हम सोचेंगे। लेकिन वो गुणातीत व्यक्ति हम ही है जिसको पार होना है। वो तो हो चुका ना, उसका तो हो गया बेड़ा पार। तो वो कैसा हुआ वो इम्पोर्टेंट है, तो इसलिए हम वो जानना चाहिए। तो वो भगवान अभी मतलब प्रभुपाद जी हमें इस अ, तात्पर्य में बता रहे और अर्जुन हमारे लिए सवाल पूछ रहे। <clears throat> तो इसलिए यहाँ पर प्रॉप हाँ नहीं एक मिनट।
आगे
तो इसलिए अभी यहाँ पर जैसे मैंने बोला था कि ये भौतिक जगत प्रकृति के गुणों के चमत्कार के अंतर्गत कार्य कर रहा है। तो कल हमने देखा कैसे चमत्कार हो रहा है आप सबने। हरे कृष्णा। कल हमने देखा कैसे सत्वगुण कार्य कर रहा है, रजोगुण कार्य कर रहा है, तमोगुण कार्य कर रहा है। तो ये प्रत्येक के ऊपर, हाँ ये प्रत्येक व्यक्ति के ऊपर कार्य कर रहा है।
हाँ जी प्रभु।
तो इसलिए अब ये चमत्कार से अगर हमें अगर बचना है तो यही अभी हमें बता रहे हैं। तो चमत्कार जारू चालू है, इसलिए चमत्कार खत्म हो गया है। चमत्कार चौबीस घंटा, सात तो दिन, बारह महीने, पूरा जिंदगी भर, जिंदगी मरने के बाद भी चमत्कार चालू है हमारे ऊपर, जब तक हम इस शरीर में है तब तक। तो आ, ऐसा मैंने सोचा कल कि आ, जब तक शरीर में प्राण रहेगा मुझ पर त्रिगुणों का प्रभाव रहेगा। तो फिर इस इस प्रभाव से बाहर कैसे निकलना है, अभी हमें बहुत महत्वपूर्ण चीज प्रभुपाद बता रहे, इसलिए मैं इसको इतना हाईलाइट कर रहा हूँ। ठीक है, तो अभी माता जी आगे पढ़िए। हाँ।
जी प्रभु।
हम्म, तो यहाँ पर वापस मनुष्य, मनुष्य के, मनुष्य को से पढ़िए, मनुष्य को, मनुष्य को गुणों से कर, गुणों के, हम्म।
कृष्ण कार्य को मनुष्य को गुणों के कर्मों से विचलित नहीं होना चाहिए। उसे चाहिए कि अपनी चेतना ऐसे कार्यों में न लगाकर उसे कृष्ण कार्यों में लगाए।
हम्म।
कृष्ण कार्य भक्ति के नाम से विख्यात है, जिनमें सदैव कृष्ण के लिए कार्य करना होता है। इसमें न केवल कृष्ण ही आते हैं, अपितु उसके उनके विभिन्न पूर्णांश भी सम्मिलित है, यथा राम तथा नारायण। उन
हाँ, अनम्यूट करके बोलिए माता जी। हाँ। हम्म,
हाँ प्रभु जी, आवाज आ रही है?
हाँ, आ रहा है, आ रहा है।
कृष्ण कार्य भक्ति योग के नाम से विख्यात है, जिनमें सदैव कृष्ण के लिए कार्य करना होता है। इसमें न केवल कृष्ण ही आते हैं, अपितु उनके विभिन्न पूर्णांश भी सम्मिलित है, यथा राम तथा नारायण। उनके असंख्य अंश है जो कृष्ण के किसी भी रूप या उनके पूर्णांश की सेवा में प्रवृत्त होता है, उसे दिव्य पद पर स्थित समझना चाहिए। यह ध्यान देना होगा कि कृष्ण के सारे रूप पूर्णतः दिव्य और सच्चिदानंद स्वरूप है।
हाँ, एक मिनट है, एक मिनट। तो अभी यहाँ पर रुक जाइए। तो अ, किसी के मतलब,
प्रभु जी, हरे कृष्णा प्रभु जी, बैकग्राउंड से आवाजें आ रही हैं।
हाँ वही ना, बच्चे का रोने का आवाज आ रहा है या हंसने का, तो आप, मैं म्यूट करता हूँ फिर भी आ, आ रहा है साउंड। हरे कृष्णा। हम्म, ठीक है। तो इसलिए अभी यहाँ पर अ, मैं प्रभुपाद जी कह रहे हैं कि अरे ये गुण आ गया, अभी सत्व गुण आ गया, अभी तमोगुण आ गया, अभी क्या करना है। तो ये सब हमें सोचना चाहिए और देखना भी चाहिए।
लेकिन एकदम ज्यादा भी उसमें पागल नहीं होना चाहिए, या ज्यादा भी उसमें इन्वॉल्व नहीं चाहिए। अभी अभी ये हो गया, अब क्या करूँ, अभी मेरा ये, जैसे मैंने येलो कलर का शर्ट पहना है तो अभी येलो कलर जो है वो सतोगुण है, रजोगुण के तमोगुण है, तो फिर इसका क्या प्रभाव होगा, फिर मेरा बेडरूम कैसा होना चाहिए, फिर मेरा घर का जो कलर है वो कैसा होना चाहिए, फिर मेरा वास्तु कैसा होना चाहिए, फिर मेरा गाड़ी का रंग कैसा होना चाहिए। तो फिर अभी आप क्या करें, आप बहुत ज्यादा सत्वगुण रजोगुण तमोगुण में बह गए। तो इसलिए यहाँ पर प्रभुपाद जी क्या करें कि हमको यहाँ पर एक मिनट, तो मनुष्य को गुणों के कर्म से विचलित नहीं होना चाहिए और उसे चाहिए कि अपनी चेतना ऐसे कार्य में न लगाकर उसे कृष्ण कार्य में लगाए। तो इसलिए जहां तक हो सके जो महत्वपूर्ण चीजें हैं उस पे हमें सतोगुण रजोगुण तमोगुण के ऊपर चिंतन करना चाहिए, लेकिन पैरालिसिस बाय एनालिसिस ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम वही कर रहे हैं कि अरे सतोगुण मतलब साफ सफाई करना, फिर आप जपा छोड़ के साफ सफाई कर रहे हैं, है ना, आज के दिन जपा ही नहीं किया प्रभु जी क्योंकि सतोगुण में करना था ऐसा करके, फिर दूसरे, फिर आज के दिन प्रभु जी बेडरूम क्लीन किया इसलिए जप नहीं किया, फिर कल अभी पूरा हमारा बिल्डिंग में सफाई करूंगा तो वो दूसरे दिन में जप नहीं किया, है ना, फिर तीसरे दिन बोला कि अरे अभी हमारे कंपनी में पूरी सफाई कर दी हमने ऐसा करके, तो इसलिए तीसरे दिन में हमने ट्रेडिंग नहीं किया। तो ऐसा फिर आप सतोगुण में बह रहे हैं, आप भक्ति को छोड़कर सतोगुण में जा रहे हैं। तो इसलिए आपकी जो चेतना है तो वो चेतना को कृष्ण भावनामृत में रखनी चाहिए। तो ऐसा भी देखिए अभी यहाँ पर कृष्ण भावनामृत में चेतना रखनी है और उसमें जाना है, सीधा भक्ति में प्रगति करना है। और उस प्रगति करते समय कुछ अगर हमें लग रहा है कि हमें सतोगुण चाहिए तो फिर वो थोड़ा सा लिया और वापस आगे चले। तमोगुण आ रहा है थोड़ा सा उसका जो भी कार्य करना है वो किया, आगे गए। रजोगुण आ रहा है कार्य के आगे गए। तो इस तरह से आगे बढ़ना है। इसलिए हमारा चेतना हमेशा कृष्ण भावनामृत में होना चाहिए, ना कि इन गुणों में। लेकिन बिल्कुल भी गुणों को छोड़ना ये भी तमोगुण है, <laughs> क्योंकि आप बिल्कुल खाना पीना छोड़ देंगे तो वापस आप गुणों में आ जाओगे। तो इसलिए आपको बैलेंस मेंटेन करना है कि कहाँ पर कृष्ण भावना, तो मेन आपकी जो, जो मुख्य शाखा है आपकी प्रगति की, वो कृष्ण भक्ति में होनी चाहिए और उसमें कोई बाधा ना आए या उसको प्रोत्साहन मिले। इसलिए जो अनुकूल है इन गुणों के लिए, गुणों से, इन गुणों के स्वभाव से या गुणों के वातावरण से जो अनुकूल है उसको हम लेंगे और जो प्रतिकूल है उससे हम बचेंगे। तो कुछ आ रहा है तो हम उससे बचेंगे ऐसा, लेकिन हम हमारा प्रगति आगे करते रहेंगे। तो इसलिए ऐसा भगवान यहाँ पर कह रहे हैं। तो फिर बोले ठीक है, ये अच्छा है, हम कृष्ण भक्ति करेंगे। फिर आगे व्यक्ति बोले कृष्ण की भक्ति हम क्यों करेंगे, मैं तो राम की भक्ति करूंगा।
तो बोले नहीं मैं विष्णु की भक्ति करूँगा। तो इसलिए भगवान यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि जो भगवान है वो लिमिटेड नहीं है, वो अनलिमिटेड है। तो इसलिए हमें जानना चाहिए कि शुद्ध भक्ति क्या है। तो इसलिए यहाँ पर प्रभुपाद कह रहे कि केवल कृष्ण है, तो इसमें जो है भक्ति, इसमें केवल कृष्ण ही नहीं आते, तो अपितु उनके जो भी अवतार है वो सब भी उसमें आते हैं। तो जैसे कि राम हो गए, वराह हो गए, नरसिंह देव हो गए, विष्णु हो गए, है ना, धन्वंतरी हो गए, परशुराम हो गए। तो जितने भी भगवान के अवतार है, गर्भोदकशायी विष्णु, कारणोदकशायी विष्णु, तो ये सब भी क्या है, तो ये भी भगवान जैसे कृष्ण सच्चिदानंद है वैसे ये भी सच्चिदानंद ही है। तो इसलिए किसी की अगर, भी अगर आप आराधना करेंगे इन विष्णु तत्वों की, फिर अब लगे गणेश जी भी विष्णु तत्व आएगा, तो नहीं, गणेश जी देवता में आते हैं जो कृष्ण के डायरेक्ट अंश है। तो इसलिए ये भी हमें इसका फर्क करना आना चाहिए। जैसे प्रभुपाद हमें बता रहे कि जो राम है, कृष्ण, वराह अवतार है, जो विष्णु के अवतार है, तो वो सभी जो है वो भगवान विष्णु जैसे ही शक्तिशाली है वो सभी, और उन सबका भक्ति करना भी शुद्ध भक्ति में ही गिना जाता है। तो भगवान के असंख्य अंश है। तो जो भी व्यक्ति इस स्थिति में प्रवृत्त होता है तो वो प्रभुपाद कह रहे कि उसको <clears throat> दिव्य पद पर स्थित समझना चाहिए। और तो अभी इसके आगे माता जी बड़ी ईश्वर के ऐसे रूप सर्वशक्तिमान
ईश्वर के ऐसे रूप सर्वशक्तिमान तथा सर्वज्ञ होते हैं और उन, उनमें समस्त
दिव्य गुण पाए जाते हैं। हम्म।
पाए जाते हैं। अतएव यदि कोई कृष्ण कोई कृष्ण या उनके पूर्णांशों की सेवा में दृढ़ संकल्प के साथ प्रवृत्त होता है तो जगती प्रकृति के गुणों को जीत पाना कठिन है, लेकिन वह उन्हें सरलता से जीत सकता है। इसकी व्याख्या सातवें अध्याय में पहले ही की जा चुकी है।
हम्म।
कृष्ण की शरण ग्रहण करने पर तुरंत ही प्रकृति के गुणों के प्रभावों को लांघा जा सकता है।
हाँ एक मिनट आप रुकिए।
कृष्ण भावनामृत।
हाँ रुकिए। तो इसलिए अभी भगवान इस- अ, मतलब प्रभुपाद जी इसका पुष्टि भी कर रहे हैं कि ऐसा नहीं कि अपने मन से बोल रहे हैं। तो प्रभुपाद यहाँ पर क्या करे कि <clears throat> जो कृष्ण के अंश है तो वो भी उतने ही शक्तिशाली है। और अ, यहाँ हमने देखा कि जो त्रि, त्रिण त्रिगुणमयी जो माया शक्ति है उसको पार करना बहुत ही मुश्किल है। तो भगवद गीता के अ, सातवें अध्याय के चौदहवें श्लोक में हमने ये देखा है। तो मैं जस्ट आपको दि- वापस हम उस तरफ जाएँगे क्योंकि क्या है ये जरूरी है। आपका यूनिट थ्री चल रहा है तो अभी यूनिट टू और यूनिट वन की बात हो रही है। तो अभी हम ये पढ़ रहे हैं चौदह पॉइंट छब्बीस। तो अभी हम जाएँगे सातवें अध्याय में और चौदहवें श्लोक में। तो माता जी भी इसका अनुवाद पढ़िए।
प्रकृति के तीन गुणों वाली इस मेरी देवी देवी शक्ति को पार कर पाना कठिन है, किंतु जो मेरे शरणागत, थोड़ा ऊपर करेंगे प्रभु जी
हाँ,
स्क्रीन थोड़ा।
किंतु जो मेरे शरणागत हो जाते हैं वो सरलता से उसे पार हो जाते हैं। ठीक है, इतना ही पढ़ना है। तो इसलिए मतलब यहाँ पर सातवें अध्याय में ये चौदहवें श्लोक में भगवान कह रहे हैं, दैवी एष गुणमयी मम माया दुरत्यया माम एवं प्रपद्यन्ते माया एताम तरन्ति ते। तो इसलिए ये देवी गुणमयी जो माया है इसको बहुत ही मुश्किल है पार करना, लेकिन अगर हम भगवान की शरण लेंगे तो ही हम उसको पार कर पाएंगे। तो ये भगवान ने खुद पहले ही कहा है। तो अभी आगे पढ़िए माता जी।
जी प्रभु। कृष्ण भावना
कृष्ण की श... नहीं, कृष्ण की शरण ग्रहण।
कृष्ण की शरण ग्रहण करने पर तुरंत ही प्रकृति के गुणों के प्रभाव को लांघा जा सकता है। कृष्ण भावनामृत या कृष्ण भक्ति में होने का अर्थ है कृष्ण के साथ समानता प्राप्त करना। भगवान कहते हैं कि उनकी प्रकृति सच्चिदानंद रूप स्वरूप है और सारे जीव परम के अंश है। जिस प्रकार सोने के कण सोने की खान के अंश है, इस प्रकार जीव
हाँ, एक मिनट एक मिनट। हाँ पढ़, ठीक है, ठीक है, पढ़िए पढ़िए। हम्म। इस पर, इस प्रकार।
इस अपनी आध्यात्मिक स्थिति में सोने के समान या कृष्ण के समान ही गुण वाला होता है, किंतु व्यवस्थित का अंतर बना रहता है, अन्यथा भक्ति योग का प्रश्न ही नहीं उठता।
हाँ,
भक्ति योग का अर्थ है कि भगवान है, भक्त है तथा भगवान और भक्त के बीच प्रेम का आदान प्रदान चलता रहता है। ऐसे भगवान में और भक्त में दो व्यक्तियों का वैशिष्ट्य वर्तमान रहता है,
वर्तमान रहता है। आप
अन्यथा भक्ति योग का कोई अर्थ नहीं है।
हम्म, आपका आवाज थोड़ा क्लियर नहीं आ रहा है, थोड़ा जोर से पढ़िए। हाँ।
आवाज नहीं आ रही।
हाँ, नहीं आ रही है लेकिन थोड़ी धीमी, हाँ थोड़ी धीमी आ रही है, थोड़ा थोड़ा जोर से बोलिए।
यदि कोई
हाँ।
यदि कोई भगवान जैसे दिव्य स्तर पर स्थित नहीं है तो वह भगवान की सेवा नहीं कर सकता। उदाहरणार्थ, राजा का निजी सहायक बनने के लिए कुछ योग्य, योग्यताएं आवश्यक है। इसी तरह इस तरह भगवत सेवा के लिए योग्यता है कि ब्रह्म बना जाए या भौतिक कलमश से मुक्त हुआ जाए। वैदिक साहित्य में कहा गया है कि ब्रह्मो चन ब्रह्म यपति ये पति। इसका अर्थ है कि गुणात्मक रूप से मनुष्य को ब्रह्म के एकाकार हो जाना चाहिए, लेकिन ब्रह्मत्व प्राप्त करने पर मनुष्य व्यष्टि आत्मा के रूप में अपने शाश्वत ब्रह्म स्वरूप को खोता नहीं।
हाँ, धन्यवाद जी। अभी हम इस पर चर्चा करेंगे।
हरे कृष्ण।
तो चर्चा के लिए मैं कुछ फोटो दिखाना चाहता था।
तो यहाँ पर अभी आ, भगवान उदाहरण दे रहे, ये मैं बताना चाहता था। तो ये जो आपको दिख रहा है, तो ऐसा कि ये क्या पहाड़ है करके, तो लेकिन ये सोने की खदान है। तो इसलिए ये जो सोने की खदान है, भगवान उसको बनाती है, जैसे सोने की खदान उसमें बहुत सारे सोने के कण होते हैं, और आप देखिए तो ये सारे ऐसे कण इसमें मिलते हैं। तो लेकिन जितने शक्ति या जितनी संख्या है सोने की खदान की, जितनी मतलब जितना बड़ा ये खदान है, तो उसके तुलना में ये सोने का कण बहुत ही छोटा है। तो उसी तरह से भगवान जो है वो सच्चिद आनंद है और उनमें विशेष गुण है, लेकिन वो गुण बहुत अधिक मात्रा में है। और जो जीवात्मा है तो उसमें वही क्वालिटी, वही गुण है, लेकिन वो कम अंश में है। तो ये हमें जानना चाहिए। तो भगवान इससे ऐसा कर रहे हैं। तो लेकिन अगर हमें भगवान की सेवा करनी है तो हमें भी वो गुण होने चाहिए। तो हम अगर हम कहना चाहते कि मैं भी सोना हूँ या मैं अभी लोहा हूँ लेकिन मुझे सोना बनना है, तो सोना बनने के लिए आपको सोने जैसा आप में गुण होने चाहिए। तो इसलिए <clears throat> यहाँ पर अगर जैसे भी हम हमारा परिस्थिति लेंगे तो हम अभी लोहे जैसे हैं, कुछ वैल्यू नहीं इतना, भंगार के भाव हम जाते हैं, लेकिन सोना बहुत ही मूल्यवान है। तो अगर हमें सोना बनना है, लोहे से अगर हमें सोना बनना है, तो फिर हमें क्या रास्ता है उसके लिए? कोई बता सकता है सोच के? तो एक उदाहरण दिया है शास्त्रों में। हाँ, इस माता जी बोलिए।
प्रभु जी पारस के संपर्क में।
हम्म, बहुत बहुत अच्छा, हरि बोल। हम्म, तो पारसमणि आवश्यक है।
हरे।
तो ऐसा कहा जाता है कि पारसमणि जो होता है तो उसका स्पर्श अगर लोहे को हो जाए तो वो लोहा भी सोना बन जाता है। उसको हम स्पर्श करें तो लोहा बन जाएगा, मतलब लोहा का सोना हो जाएगा इस तरह से। तो ये जो पारसमणि, तो फिर ये पारसमणि क्या है हमारे इस उदाहरण में? तो जो भक्तों का संग है या शुद्ध भक्त का संग है या भगवत गीता है या हरिनाम है, तो ये सब जो है, जो भक्तिमय दिव्य चीजें हैं, भगवान के जो विस्तार है जो सब, तो उनके संपर्क में हम आएँगे तो हम भी लोहे से धीरे धीरे हमारे में सोने से गुण आएँगे और हम सोने की खदान नहीं बनेंगे, हम सोने के कण बनेंगे, मतलब कण ही है और कण ही रहेंगे। तो हमारा जो बाहर जो गंदगी है वो चली जाएगी। तो ऐसे हम जीवात्मा जो है तो वो भी सच्चिदानंद ही है, तो लेकिन वो छोटे अंश में। तो फिर यहाँ पर भगवान कहते कि वो मेरे भाव को प्राप्त करेगा या मेरे जैसे गुण वो प्राप्त करेगा। तो फिर ऐसे कौन से गुण हैं जो हमें प्राप्त होंगे?
तो इसका जो विस्तार है तो ये प्रभुपाद ने बहुत ही शॉर्ट में बताया, लेकिन विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जी इसका और विस्तार करते कि जब हम शुद्ध भक्त बन जाएँगे, जब हम गुणातीत हो जाएँगे तो हमें क्या क्या फीचर्स और ऐड हो जाएँगे या क्या क्या हमें विशेषता होगी, तो वो उसमें बता रहे हैं। तो मैं आपको नोट से बताता हूँ मैंने सत्ताईस, एक मिनट, छब्बीस है ना। तो जो आठ गुण है भगवान में, तो वो कौन कौन से गुण है अभी हम मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहला जो गुण है कि आ, जो व्यक्ति ब्रह्म भूया मतलब जो ब्रह्म स्थान पर पहुँच चुका है, तो माम च यो अव्यभिचारेण भक्ति योगी न सेवते सगुणान समेतान ब्रह्म भूयाय कल्पते। तो ये ब्रह्म भूय जो प्लेटफॉर्म है, तो उसमें क्या हुआ कि उस स्तर पर पहुँचने से अभी आप कभी भी कोई पाप नहीं करोगे, या आप जो भी कार्य करोगे तो उससे आपको पाप नहीं लगेगा। तो हमने देखा कि कुरुक्षेत्र के युद्ध में अर्जुन ने कितने सारे लोगों को मारा। तो ऐसा कहा जाता है कि महाभारत के युद्ध में 64 करोड़ लोगों का हत्या हुआ। तो लेकिन वो सब दुर्जन लोग थे। तो इतना सारा नरसंहार होने के बावजूद भी कोई पाप नहीं लगा, क्योंकि वो भगवान के आदेश के अनुसार हो रहा था। तो इस तरह से ये पहला गुण है। माता जी मैं आठ गुण कंप्लीट करता हूँ, फिर आपका सवाल लेता हूँ। फिर दूसरा जो है कि आपकी मृत्यु नहीं होगी। तो हम देखते हैं कि जब हम जो सच्चिदानंद आत्मा है तो वैसे ही वो भी उसकी मृत्यु नहीं होती है। फिर बुढ़ापा नहीं होगा, फिर साथ आपको कोई भूख भी नहीं लगेगी। तो हम देखते हैं कि जो रघुनाथ दास गोस्वामी थे हमारे एक आचार्य, तो वो तीन दिन में सिर्फ एक बार इतना हाथ भर के अंजलि भर के छाछ पीने के, और ऐसे उन्होंने बहुत सारे साल बिताए। तो फिर सोचिए उनको एनर्जी कहाँ से मिला, उनका प्रोटीन कहाँ से आया, कार्बोहाइड्रेट कहाँ से आया, मिनरल्स कैसे आए। तो इसलिए हम अगर देखेंगे तो हमारा शरीर है तो ये आत्मा के ऊपर बोझ है। तो इस बोझ को लेकर हम सब जगह घूम रहे हैं। तो लेकिन आत्मा स्वयं प्रकाशमान है और सर्वशक्तिमान है। तो हृदय में हमारा आत्मा होता है, उसी से शक्ति मिलती है हृदय को, और हृदय से फिर वो खून में आके सब जगह शक्ति फैलती है। लेकिन क्योंकि हमारा आसक्ति इतना, इसलिए हमें लगता है कि हम नहीं खाएँगे तो हम मर जाएँगे, और वो वास्तविक हम मर भी जाएँगे क्योंकि हमारा इतना आसक्ति है। तो लेकिन जो व्यक्ति आत्मा के स्तर पर तो उसको भूख सताती नहीं है। तो हमने इसका पुष्टि हम देखते हैं कि जो अपने फर्स्ट कोर्स किया उपदेश उसमें कहा है कि वाचो वेगम मनसा क्रोधम जीवा वेगम उदर मतलब पेट, उदर वेगम मतलब भूख, उदर वेगम, उदर उपस्थ वेगम, तो ये छह वेग को जो कंट्रोल करेगा वो गुरु हो जाएगा, हर जगह शिष्य कर पाएगा। तो इसलिए आ- आपको उस तरफ जाने के भूख से भी आपको परेशानी नहीं होगी। फिर आगे क्या है, वैसे आपको प्यास का भी कोई समस्या नहीं होगा। तो कोई बोला कि अरे प्यास का समस्या कैसे नहीं होगा, मतलब मुझे तो प्यास लग रही है, मैं पानी पी लेता हूँ। अभी मैं शुद्ध भक्त नहीं बना हूँ। हाँ। तो इसलिए हम देखिए जो परीक्षित महाराज है, तो वो शिकार के लिए गए थे और अ, शिकार करते करते वो बहुत थक जाते हैं, इतना दौड़ना पड़ता है सब पीछे। तो उनको बहुत प्यास लगी और वो प्यास लगी इसलिए वो पानी पीने चले गए शमीक ऋषि के आश्रम में। और वहाँ पर शमीक ऋषि ध्यान में बैठे हुए थे। तो फिर उन्होंने उनको कुछ ध्यान दिया नहीं, उनको पता नहीं चला कि कब परीक्षित महाराज आ गए। तो उनको गुस्सा इसलिए परीक्षित महाराज उनके गले में सांप डाल दिया। तो ऑलरेडी उन्होंने इतना परिश्रम किया और वो प्यासे थे, तो लेकिन उधर भी उनको प्यास के लिए उनको पानी नहीं मिला। फिर बाद में उनके गले में, शमीक ऋषि के गले में सांप देकर उनके जो बच्चे, छोटे बच्चे रहते श्रृंगी, तो उनको शाप देते कि जिस तरह अ, मतलब आपने मेरे पिताजी का अपमान किया तो मैं आपको शाप देता हूँ कि तक्षक सांप आपको काट कर आपकी मृत्यु हो जाएगी। तो फिर वो ऐसा शाप जब उनको मिला तो फिर वापस परीक्षित महाराज भागवतम सुनने के लिए गंगा के किनारे आते हैं। तो वहाँ पर सात दिन सात रात वो बिना सोए, बिना खाए पिए, बिना प्यासे वो भागवत कथा सुनते हैं। तो इसलिए वो ऑलरेडी जो है वो शुद्ध स्तर पर है। तो इस तरह से हम उसको पार करते हैं। हम भी देखते हैं जब हम क्लास सुनने में मग्न होते तो फिर हमें कुछ देर तक हमें प्यास भूख कुछ याद नहीं रहता है। तो धीरे धीरे हमारा वो स्तर जैसे बढ़ेगा तो हम इसके बाहर आएँगे। तो ये जो है मम सा धर्मयम आगता, तो मेरे धर्म को प्राप्त हो गया, तो ये पांचवा गुण हो गया। फिर छठा गुण क्या है कि वो कभी भी, हाँ मैं आपको चाहे तो शुरुआत से पढ़ता हूँ।
पांचवा गुण बोलो प्रभु जी।
पहला गुण है कि कोई पाप नहीं, दूसरा है मृत्यु नहीं, तीसरा है कि आपका बुढ़ापा नहीं होगा कभी, फिर चौथा है कि कोई आप भूख आपको सताएगी नहीं, फिर बाद में पांचवा है कि आपको प्यास नहीं लगेगी, मैंने अभी पानी पिया वो, ठीक है। फिर अ, छठा है कि शोक, आप कोई भी शोक नहीं करेंगे कि अरे मैं ऐसा कर दिया, लेमेंटेशन जो उसको बोलते हैं, तो वो व्यक्ति कभी शोक नहीं करता है। तो जो व्यक्ति दिव्य स्तर पर कभी शोक नहीं करता है कि अरे मेरा, जैसे हम देखते हैं प्रभुपाद को, अ, हमारा कृष्ण महाराज आंदोलन में सिद्धि मिलने के लिए या यशस्वी होने के लिए उनको बहुत प्रयास करना पड़ा, लेकिन कभी वो मतलब इतना ज्यादा लेमेंटेशन नहीं किया वो हमसे। तो ये छठा गुण हो गया, तो वो है। फिर सातवां गुण क्या है कि ये गुण आपको अच्छा लगेगा कि उसके सभी इच्छाएँ पूर्ण होती है।
तो जो भी इच्छा वो करता है वो पूर्ण होती है। तो ऐसा वो गुण है। तो हम देखते हैं कि प्रभुपाद एक बार आ, चौपाटी आए थे, तो वहां पर आ, एक सामने भवन है, उसका नाम शायद गीता भवन है कि मुझे या, याद नहीं क्या है। तो उन्होंने इच्छा की यहाँ पर एक मंदिर होना, जैसा उन्होंने इच्छा किया। तो फिर कुछ सालों के बाद ऐसा मतलब परिस्थिति हुई कि अभी वहां पर इस्कॉन चौपाटी का बहुत बड़ा मंदिर है। तो इस तरह से प्रभुपाद ने जो भी इच्छा की सब इच्छा भगवान पूरा कर रहे हैं। तो ऐसे जब आप शुद्ध भक्त आप भी खुद बन जाएंगे तो आपकी सभी इच्छा पूरी होंगी। और मैं तो ये भी कहना चाहूंगा कि अभी आप शुद्ध भक्त नहीं बने, अभी आप, अभी आप, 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 कुछ लोग हो सकते हैं तो इसलिए ये बोलना भी उचित नहीं होगा, लेकिन जो भी नहीं बने तो फिर भी आप जो भी इच्छा करते हैं भगवान के सामने भक्ति में, इच्छा भक्ति में, तो वो पूर्ण होती है इस तरह से। तो आपको भी अनुभव आया रहेगा आपके जीवन में। तो फिर जब शुद्ध भक्त बनेंगे तो निश्चित ही वो इच्छा पूर्ण होगी। तो हम देखते हैं कि जब ध्रुव महाराज उनको भगवान प्राप्त होते हैं और फिर वो भगवत धाम के लिए जाते हैं, तो उनको वो बोलते कि अरे मेरे माँ ने मुझे मार्गदर्शन दिया आपका भक्ति करने के लिए भगवान, तो मैं तो अभी इस आ, जो गरुड़ वाहन है उसमें बैठ के जा रहा हूँ वैकुंठ, लेकिन मेरी माँ का क्या हुआ? तो उनकी इच्छा तो अभी हुई कि मेरा माँ का क्या हुआ, लेकिन भगवान बोलते हैं कि देखो उधर ऊपर देखो, वो जो आगे जो एरोप्लेन जा रहा है तो उसमें आपकी माँ विराजमान है। तो उनकी इच्छा थी कि उनकी माँ भी भगवत धाम जाए, तो वो भी उनकी इच्छा पूरी हो गई। तो पूरी इच्छा भगवान पूर्ण करते हैं। तो वैसे हम भी अगर शुद्ध भक्ति करेंगे तो इससे हमारी भी इच्छा पूरी होगी। तो ये सातवां गुण है। और आठवां गुण क्या है कि पूर्णतः संतुष्ट। तो इसलिए जो शुद्ध भक्त है या जो गुणातीत व्यक्ति है, जो भगवान के स्तर पर पहुंच चुका है, मतलब जो सोना बन चुका है, तो वो जो है तो वो हमेशा कोई भी परिस्थिति हो तो उसमें वो पूरी तरह से संतुष्ट रहता है, संतोषी रहता है। तो ये जो है इसका अर्थ है मम साधर्म्यम आगतः, इस तरह से। तो इसलिए यहाँ पर अभी प्रभुपाद आगे और क्या कह रहे हैं कि आ, ये जो हमारा उदाहरण था, अभी हम उस पर जाएंगे वापस। अभी ये जो अभी आपको सोने का टुकड़ा दिख रहा है, तो ये सोने का टुकड़ा हमेशा उसका जो व्यक्ति महत्व वो बना रहेगा। तो ऐसा नहीं कि सोने का टुकड़ा, अभी इस संदर्भ में प्रभुपाद जी कह रहे कि आ, जो सेवक है और मालिक है तो वो हमेशा एक साथ रहता है, लेकिन जो सेवक है वो हमेशा सेवक रहता है और मालिक हमेशा मालिक रहता है। और सेवक और मालिक दो व्यक्ति होने चाहिए।
तो ही उनमें आदान प्रदान होगा। तो हम क्या देखते हैं कि जब प्रेम करना होता है तो कितने लोग होने चाहिए? कम से कम दो तो होने चाहिए ना, ज्यादा भी हो सकते हैं। तो तभी फिर उनमें आदान प्रदान होगा कि नहीं। मैं अकेला ही हूँ तो मैं अभी खुद से कैसे प्रेम करूँगा? तो प्रेम करने के लिए एक, जैसे अभी हम देखते हैं कि भौतिक इसमें कि एक पुरुष और स्त्री होनी चाहिए, या भाई और भाई के ऊपर भी प्रेम हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं। या अगर भाई भी तो एटलीस्ट मैं हूँ और मेरा तोता है, तो हम दोनों भी प्रेम हो सकता है कि वो भी जीवात्मा है, मैं भी जीवात्मा है, ऐसा है। लेकिन मेरे में और ये मोबाइल में प्रेम नहीं हो सकता क्योंकि ये तो मरा हुआ है। फिर अगर ये मोबाइल मरा हुआ है या इसमें कोई जीवन, मतलब इसमें कोई जीवन नहीं है, फिर इससे मैं इतना आसक्त क्यों हूँ? इसको हमेशा लेके मैं क्यों सोता हूँ? मतलब मैं तो उससे दूर रहता हूँ जहाँ तक हो सके, लेकिन बहुत सारे लोग हम देखते हैं इसको सोते क्यों? क्योंकि इस मोबाइल में क्या है, इस मोबाइल में है व्हाट्सअप, मतलब मेरे मोबाइल में व्हाट्सअप नहीं, लेकिन जो दूसरे लोग हैं उनके मोबाइल में व्हाट्सअप है, या मैं ऐसे बोल सकता हूँ, मेरे मोबाइल में कॉलिंग की फैसिलिटी है, तो इससे मैं कोई भी जीवात्मा से बात कर सकता हूँ जो इस पृथ्वी तल पर है अभी, जिसको मोबाइल ऑपरेट करना आता है। तो इस तरह से मैं आदान प्रदान कर सकता हूँ। तो इसलिए लेकिन ये मोबाइल भी है, लेकिन ये किसका प्रतिनिधित्व करता है? बहुत सारे जीवात्मा का प्रतिनिधित्व करता है, जिससे मैं मेरा प्रेम आदान प्रदान कर सकता हूँ। तो इसलिए यहाँ पर भी भगवान कह रहे हैं कि, प्रभुपाद कह रहे हैं कि जब हम मुक्त हो जाएँगे, भगवत धाम जाएँगे, तो भी हम भगवान में विलीन नहीं होंगे, हम अलग ही रहेंगे, हमारा अस्तित्व अलग रहेगा, हमें सारी शक्तियाँ होंगी, भगवान का जो ऐश्वर्य है वो सब हम होंगे, लेकिन हम भगवान में विलीन नहीं होंगे, हमारा जो व्यक्तित्व है वो वो बरकरार रहेगा इस तरह से। तो ही आदान प्रदान होगा ना। तो ऐसा प्रभुपाद जी कह रहे हैं। तो इसलिए अगर दो व्यक्ति ने तो फिर आदान, फिर मतलब सेवा कौन करेगा और सेवा लेगा कौन, है कि नहीं? तो कम से कम दो व्यक्ति होने चाहिए। तो इसलिए भगवान, अगर हम भगवान में विलीन हो जाएंगे फिर भगवान अकेले हो गए ना, फिर सेवा सेवा कैसे होगी? तो ऐसा प्रभुपाद जी इसमें कह रहे हैं। तो माता जी आपका प्रश्न आप पूछे अभी। उषा माता जी आपका सवाल था।
हरे कृष्णा प्रभु, मैं बस यही जानना चाह रही थी कि ब्रह्म के स्तर तक पहुँच जाते हैं और यहाँ भी ये वर्ड यूज हुआ है आ, कि लास्ट सेकंड लाइन में इसी पेज में इस तरह भगवत सेवा के लिए योग्यता है कि ब्रह्म बना जाए या भौतिक कल्मष से मुक्त हो जाए।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ
ये ब्रह्म ब्रह्म किसको कहा गया है?
हाँ, यस।
मतलब जैसे ये थोड़ा क्लियरिटी हो जाए।
हाँ ब्रह्म। हाँ यस। तो इसलिए अ,
ये ये शब्द ना परेशान कर रहा है थोड़ा।
<laughs> ये आपने महत्व तो अभी आपको ब्रह्म परेशान किया।
जैसे
नहीं तो ये तो
ये हम ब्रह्मास्मि वो सब सुना था ना हमने कि ये जो मायावादी हैं वो इस तरह से बोलते हैं, वो वाला ब्रह्म है ये।
हाँ, हम्म। नहीं, ये जो ब्रह्म मतलब क्या है, <clears throat> इसका अर्थ है कि ब्रह्ममय।
तो ब्रह्ममय मतलब क्या कि पूरी तरह ब्रह्म की सेवा में लगा हुआ। तो जैसे भी आपका उदाहरण हम लेंगे कि अभी आप हर रोज सुबह उठकर जप करती है, और जब भी आपको समय मिले, जैसे रविवार को आप मंदिर आती है और भगवान के लिए कभी आप जैसे घर में भी आप ऑफरिंग करके मतलब बनाती होगी कभी कभी या हमेशा, मुझे पता नहीं अभी क्योंकि मैं आपके घर कभी आया नहीं हूँ। तो लेकिन जो हमारे सब भक्त लोग हैं, तो ये सब, हाँ नहीं ठीक है,
हमेशा प्रभु। प्रभु मैं इनिशिएटेड हूँ दस साल से।
हाँ नहीं मुझे कुछ पता नहीं, मैं तो आपका दर्शन भी नहीं किया, तो मैं सिर्फ आवाज सुन के मैं कैसे बोल सकता हूँ कि ये है, तो इसलिए इस प्लेटफॉर्म पर भक्ति शास्त्री अगर कोई व्यक्ति कर रहा है तो इनिशिएट भी होगा दस साल से, और हो सकता है ब्राह्मण हो या मेरे से वरिष्ठ भी हो, मैं अभी कुछ बोल नहीं सकता, तो लेकिन मैं एक समान दृष्टि से बोल रहा हूँ। तो अगर आप रेगुलरली करो तो बहुत ही अच्छा है, तो फिर और अच्छी तरह से मैं आपको बता सकता हूँ। तो इसलिए जैसे अभी आप दस साल से दीक्षित है, तो फिर आप भी अभी ब्रह्म की स्थिति को प्राप्त कर चुकी है काफी हद तक, ऐसा हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पर जो ब्रह्म शब्द है तो उसका अर्थ क्या होता है कि दिव्य। तो इसलिए अभी ब्रह्म मतलब ही भगवान कृष्ण इस अर्थ, इस संदर्भ में। तो ब्रह्म की सेवा करना मतलब क्या, कृष्ण की सेवा करना। तो अब, अभी अगले श्लोक में ही प्रभुपाद इसको क्लियर करके ब्रह्म की सेवा करना मतलब क्या। तो अगर हम भगवान का नाम जप कर रहे हैं तो वो भी ब्रह्म की सेवा हो गई। अभी आप जो गीता पढ़ रहे हैं तो ये भी ब्रह्म की सेवा ही है। तो मैं आपको उसका, और ये कौन बोल रहा है, ये खुद ब्रह्म कृष्ण बोल रहे हैं। तो हमें, हाँ, तो मैं आपको एक मिनट इसका भी आपको क्लेरिफिकेशन कर देता हूँ।
भगवान ही बोल रहे हैं। हाँ जी।
तो लेकिन ये भगवान थोड़ा आगे जाके बोल रहे हैं, लेकिन अभी आपने सवाल पूछा तो हम आगे जाके इसको देखेंगे ताकि आपका भ्रम मिट जाए। तो अठारहवें अध्याय के I think seven sixty nine श्लोक में है, सेवेंटी में है। हाँ सेवेंटी करेक्ट। तो माता जी इसको आप पढ़ सकते हैं, सिर्फ अनुवाद पढ़िए।
मैं पढ़ूँगा जी।
हाँ।
और मैं घोषित करता हूँ कि जो हमारे इस पवित्र संवाद का अध्ययन करता है वह अपनी उक्ति से मेरी है।
हम्म। तो ये अठारहवें अध्याय का सत्रहवां श्लोक है। भगवान कह रहे आध्येष य इमं धर्मं संवादम आवयोः ज्ञान यज्ञेन तेन अहम इष्ट स्याम इति मे मतिः। तो और मैं ये घोषित करता हूँ, भगवान घोषित कर रहे हैं यहाँ पर कि जो हमारे इस पवित्र संवाद का अध्ययन करता है। अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, हरे कृष्णा, हम लोग भगवान और अर्जुन का इस संवाद का अध्ययन कर रहे कि नहीं, तो वो अपनी बुद्धि से मेरी पूजा करता है।
बहुत आवाज आ रही है।
तो इसलिए हम भी भगवान की पूजा कर रहे हैं, किससे कर रहे हैं? अगरबत्ती से नहीं, तो बुद्धि से कर रहे हैं। तो इसलिए ये जो पूजा है भगवान कृष्ण की, तो ये भी ब्रह्म की सेवा है। तो हमने आ, पिछले हम्म, कुछ क्लासेस पहले देखा था कि आ, अगर हमें भगवान का साक्षात्कार करना है तो तीन स्तर पर होता है भगवान का साक्षात्कार। तो सबसे पहला और सबसे बेसिक साक्षात्कार है वो ब्रह्म, कि कोई तो चीज है जो दिव्य है। फिर दूसरा स्तर जो है वो है परमात्मा, और तीसरा स्तर है भगवान। इसलिए यहाँ पर जब भगवान या प्रभुपाद जी ब्रह्म का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उनका कहने का तात्पर्य यह है कि भगवान कृष्ण की सेवा हमारे संदर्भ में। ठीक है माता जी?
हाँ जी प्रभु।
हाँ, तो इस तरह से, तो इसलिए ये जो ब्रह्म शब्द है ये हमेशा अभी आगे इस्तेमाल होगा।
क्लियर
तो हम्म, तो वो इसलिए आपको जब भी ब्रह्म इस्तेमाल करेगा तो आपको समझना है कि ब्रह्म मतलब अभी हम भगवान को संबोधित कर रहे हैं, क्योंकि ब्रह्म जो है भगवान के अंदर है।
थैंक यू.
तो इसलिए भ- ब्रह्म जो है भगवान की जो प्रकाश ज्योति है उसको भी कहते हैं, या जो दिव्य है उसको भी हम ब्रह्म कहते हैं, लेकिन जो दिव्य है वो भगवान ही है। तो ब्रह्म, परमात्मा, भगवान ये सब एक ही है, सिर्फ अलग अलग स्तर है। तो हमने देखा उदाहरण का, जैसे भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने उदाहरण दिया था कि जो ट्रेन होती है, तो गाँव में पहली बार ट्रेन आई, तो जो लोगों ने बाहर से देखा कि ट्रेन आ रही है पहली बार, तो उनको लगा कि जो लाइट है ट्रेन का, तो ये लाइट ही भगवान ट्रेन है। तो जब भगवान कृष्ण हमारे सामने खड़े हैं बहुत दूर, तो हमको उनके शरीर से प्रकाश निकल रहा है। फिर जो लोग उधर ही खड़े हैं उनको क्या लगता है कि भगवान मतलब क्या, कि प्रकाश है, ब्रह्म है। फिर उसी उदाहरण में जब ट्रेन आगे आई और आगे आई और लोग आगे गए, तो उनको दिखा कि ये जो ट्रेन है ये केवल लाइट नहीं है, तो ट्रेन के अंदर बहुत सारे डिब्बे भी है। इसलिए जो योगी या जो भक्त है जो और भक्ति करके आगे बढ़ता है उसको दिखता है कि भगवान केवल, भगवान के शरीर से केवल प्रकाश नहीं आ रहा है, या भगवान सिर्फ प्रकाश नहीं है, तो भगवान का एक रूप भी है इस तरह से, या उनका एक धाम है। तो ये हो गया परमात्मा का रियलाइजेशन या साक्षात्कार। फिर जब तीसरे स्तर के जो गाँव वाले लोग थे, जिन्होंने जाके देखा कि ट्रेन सामने आ गई, उसमें से लोग उतरे, तो उसमें ड्राइवर भी है, तो फिर ट्रेन भी होती है ऐसा करके, तो फिर वो हो गया भगवान का साक्षात्कार कि भगवान जो है वो केवल प्रकाश नहीं है और केवल उनका शरीर नहीं, तो उनका खुद का एक रूप भी है, उनके पिताजी भी है, माताजी भी है, तो इस तरह भगवान है। तो ये है ब्रह्म का साक्षात्कार। तो ये माताजी क्लियर अंडरस्टैंडिंग?
ठीक है, तो ऐसा आगे अभी चर्चा होगा। तो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे अभी। ये हो गया। ओके, यही से।
जी एक चीज पूछना था।
हाँ।
जो आठ गुण बताए ना आपने, इसमें चौथा गुण क्या था? मेरा शुक्रिया।
हाँ, चौथा गुण कौन सा था, एक मिनट ना।
पहला कोई पाप नहीं।
हाँ, चौथा गुण था कि भूख नहीं लगती।
अच्छा, थैंक यू।
हाँ, एकदम आसान है देखो। जन्म मृत्यु, तो मृत्यु नहीं होगी, बुढ़ापा नहीं होगा, भूख नहीं लगेगी, प्यास नहीं लगेगी, पाप नहीं करेंगे, और अ, कोई स- पश्चाताप नहीं करेंगे, और सभी इच्छा आपकी पूर्ण होगी। ये याद रखिए, और आप पूरी तरह संतुष्ट रहेंगे इस तरह से। तो ये जो चीज अभी बता रहे हैं, तो ये जब आप उस स्तर पर पहुँचेंगे तब ऐसा होगा। तो अभी हम वापस जाएँगे हमारे चौदह अध्याय के आखिरी श्लोक में। तो मेरे साथ आप उच्चारण कीजिए। ब्रह्मणो हि प्रतिष्ठा आहम
ब्रह्मणो हि प्रतिष्ठाहम्
ब्रह्मणो हि प्रतिष्ठा अहम्
अमृतस्य अव्ययश्च
अमृतस्य अव्यस्य च
अमृतस्य यस्य
शाश्वतस्य च धर्मस्य
शाश्वत च।
शाश्वतस्य च धर्मस्य
सुखस्य एतान एकांतिकस्य च।
सुखस्य एकान्तिस्य च।
हाँ, तो अभी अ, सुमंगल सखा आप है क्या ऑनलाइन?
यस प्रभु यस।
हाँ, तो इसका अनुवाद पढ़िए।
जी। और मैं ही उस निराकार ब्रह्म का आश्रय हूँ जो अमर्त्य, अविनाशी तथा शाश्वत है और चरम सुख का स्वाभाविक पद है।
अभी मैं अ, तात्पर्य पे जाएँगे।
करने दो।
तो इसमें कुछ दिया नहीं लगता। एक मिनट। हाँ। इतना बड़ा दिया इसमें तो इसमें तो कुछ भी नहीं है। हम्म, ठीक है। तो एक मिनट हाँ। अभी इसमें पीपीटी दूसरा करना। तो इसका जो अभी ये जो मेरा ऐप है इसमें इसका अनुवाद नहीं दिया है तात्पर्य, तो मेरे पास पावर पॉइंट इसमें से हम पढ़ेंगे। एक मिनट। हिंदी परपट। तो ये ऐप जो बना है इसमें कुछ कुछ जगह जगह हमने देखा अभी कि उसका कुछ दिया नहीं है।
सॉरी, तो सबको पढ़ने के लिए आएगा ऐसा अनुवाद मैं प्रयास करता हूँ। एक मिनट, छब्बीस हो गया, सत्ताईस, मिनट स्लाइड। आ, सुमंगल सखा प्रभु जस्ट मुझे बताए आपको ये फॉन्ट आप पढ़ सकते हैं कि नहीं? आपको दिख दिख पा रहा है ये?
हाँ चलेगा।
हाँ, पढ़ पाएँगे ना? साइज ठीक है ना?
हाँ ठीक है।
हाँ, तो अभी आप पढ़िए। हम्म।
ब्रह्म का स्वरूप स्वरूप है अमरता, अविनाशिता, शाश्वतता तथा सुख। ब्रह्म तो दिव्य साक्षात्कार का शुभ आरंभ है। परमात्मा इस दिव्य साक्षात्कार की मध्य या द्वितीय अवस्था है और भगवान परम सत्य के चरम साक्षात्कार हैं।
हाँ, पॉज एक मिनट।
अतएव
तो माता जी आप देख सकते हैं कि जब मैंने जैसे मैंने कहा वैसा प्रभुपाद जब इससे आगे कह रहे तो आपका डाउट है वो एकदम लॉजिक है या सीरीज में आ रहा है। ठीक है, आगे पढ़िए।
कृष्ण प्रभु जी फॉन्ट थोड़े बड़े कर दीजिए ताकि हम लोग भी थोड़ा सा पढ़ सकें साथ में।
हाँ, हरे कृष्णा। हाँ, मैं प्रयास करता हूँ होता है कि नहीं, एक मिनट, लेकिन इसमें सब कुछ दिखेगा नहीं।
हाँ जी।
हाँ, एक मिनट, मुझे हिलाना पड़ेगा।
अच्छा।
नहीं, एक्चुअली अभी जो जो ऐप से मैं पढ़ रहा था ना, उस ऐप में इसका तात्पर्य दिया नहीं है, तो ये मैंने पीपीटी बनाया था।
हम्म, ठीक है।
ये तो मेरे पास एक मिनट, मेरे पास और एक ऑप्शन है, एक मिनट मुझे याद है, और एक ऑप्शन है हमारे पास जिससे सबको दिखेगा और बड़ा भी हो, हो पाएगा। एक मिनट। हम्म, अच्छा हुआ मुझे याद दिलाया। Fourteen point twenty seven. अब ठीक है माता जी?
जी प्रभु। हाँ जी।
हाँ, ये थोड़ा ज्यादा बड़ा, लेकिन मैं इसको मूव करूँगा अभी। हाँ तो प्रभु जी पढ़िए, अभी कहाँ पर थे आप?
हाँ प्रभु जी थोड़ा सा राइट राइट साइड से, हमारी तरफ से राइट साइड से थोड़ा सा कट रहा है।
नहीं कटेगा तो फिर वो छोटा हो जाएगा, ऐसा हो रहा है। ठीक है, ऑप्टिमाइज करता हूँ मैं।
हाँ हाँ हाँ। ठीक है, चलिए कोई बात नहीं।
हाँ, यस माता, इससे बड़ा भी नहीं होगा।
हाँ हाँ जी ठीक है।
आप बुक से पढ़िए जाए तो। हाँ
ओके। अच्छा, बुक बुक।
हाँ, सुमंगल सकल आप पढ़िए इधर से। हम्म हम्म।
अतएव परमात्मा तथा निराकार ब्रह्म दोनों ही परम पुरुष के भीतर रहते हैं। सातवें अध्याय में बताया जा चुका है कि प्रकृति परमेश्वर की अपराशक्ति की अभिव्यक्ति है।
भगवान इस अपरा प्रकृति में परा प्रकृति को गर्भस्थ करते हैं और भौतिक प्रकृति के लिए यह आध्यात्मिक स्पर्श है। जब इस प्रकृति द्वारा बद्ध जीव आध्यात्मिक ज्ञान का अनुशीलन करना प्रारंभ करता है तो वह इस भौतिक जगत के पद से ऊपर उठने लगता है और क्रमशः परमेश्वर के ब्रह्म बोध तक उठ जाता है। ब्रह्म बोध की
हाँ, एक मिनट रुकिए अभी, एक मिनट एक मिनट। तो यहाँ पर अभी प्रभुपाद क्या बता रहे कि अ, भगवान जो है तो वो तीन स्तर पर जान सकते हैं, एक तो ब्रह्म, दूसरा परमात्मा और तीसरा भगवान। फिर आगे वो कह रहे कि जो भौतिक प्रकृति है, जो माया देवी है, तो वो भगवान की सेविका है और वो भौतिक है। लेकिन जब उसमें हमने देखा कि जब उसमें जीवात्मा प्रवेश करते हैं, भगवान का दृष्टिपात होता है, तो वो जो भौतिक प्रकृति है उसको आध्यात्मिक स्पर्श होता है। तो आध्यात्मिक स्पर्श मतलब यहाँ पर दो चीज आध्यात्मिक है, एक भगवान और जो जीवात्मा है वो भी आध्यात्मिक ही है। तो फिर उस आध्यात्मिक स्पर्श से फिर वो जीवात्मा प्रगति करता है। फिर आगे जो भौतिक प्रकृति से जीवात्मा का शरीर बना हुआ है तो वो भौतिक बन जाता है, लेकिन जब जीवात्मा आध्यात्मिक ज्ञान के संपर्क में आता है, यानी कि आध्यात्मिक ज्ञान मतलब ही पारसमणि, हम जैसा चर्चा की, तो पारसमणि के संपर्क में तो फिर धीरे धीरे क्या होता है कि उस- उसका जो लोहे जैसा जो भौतिक वृत्ति है वो धीरे धीरे आध्यात्मिक या सोने जैसा सुवर्ण बनने लगता है, ब्रह्ममय बनने लगता है। हाँ, अभी आगे बढ़े प्रभु जी।
हम्म, भगवान इस अपरा प्रकृति में परा प्रकृति को गर्भस्थ करते हैं और भौतिक प्रकृति के लिए आध्यात्मिक स्पर्श है।
हम्म।
जब इस प्रकृति द्वारा बद्ध जीव आध्यात्मिक ज्ञान का अनुशीलन करना प्रारंभ करता है तो वह इस भौतिक जगत के पद से ऊपर उठने लगता है और क्रमशः परमेश्वर के ब्रह्म बोध तक उठ जाता है। ब्रह्म बोध की प्राप्ति आत्म साक्षात्कार की दिशा में प्रथम अवस्था है। इस अवस्था में ब्रह्मभूत व्यक्ति भौतिक पद को पार कर जाता है, लेकिन ब्रह्म साक्षात्कार में पूर्णता प्राप्त नहीं कर पाता। यदि वह चाहे तो इस ब्रह्म पद पर बना रह सकता है और धीरे धीरे परमात्मा के साक्षात्कार को और फिर भगवान के साक्षात्कार को प्राप्त हो सकता है।
हाँ, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए।
वैदिक साहित्य
तो यहाँ पर अभी प्रभुपाद जी वही बता रहे कि जो व्यक्ति है जिसको मालूम नहीं कि भगवान कृष्ण ही भगवान है, वो सिर्फ सोचता है कि मैं भगवान मतलब क्या है, या जो दिव्य जो सब भगवान जो उन्हें जगत के जो मालिक था वो एक प्रकाश है, जो ऐसा सोचता है वो पहले स्तर पर है, आत्म साक्षात्कार के स्त- अ, मार्ग पर। लेकिन जब वो और प्रगति करेगा तो उसको दिखेगा कि भगवान या जो परम पुरुष है तो वो केवल प्रकाश नहीं है, तो वो एक परमात्मा है। फिर जब और प्र, प्रगति करा तो उसको देखेगा कि परम पुरुष जो है तो वो एक व्यक्ति है। ऐसा प्रभुपाद जी यहाँ पर कह रहे हैं। इस आगे पढ़िए।
वैदिक साहित्य में इसके उदाहरण भरे पड़े हैं। चारों कुमार पहले निराकार ब्रह्म में स्थित थे, लेकिन क्रमशः वे भक्ति पद तक उठ गए। जो व्यक्ति निराकार ब्रह्म पद से ऊपर नहीं उठ पाता, उसके नीचे गिरने का डर बना रहता है। श्रीमद् भागवत में कहा गया है कि भले ही कोई निराकार ब्रह्म की अवस्था को प्राप्त कर ले, किंतु इससे ऊपर उठे बिना, थोड़ा ऊपर।
हाँ, यस।
उठे बिना तथा परम पुरुष के विषय में सूचना प्राप्त किए बिना उसकी बुद्धि विमल नहीं हो पाती।
हाँ, एक मिनट, पॉज पॉज।
अतएव
तो यहाँ पर अभी प्रभु जी उदाहरण दे रहे कि जो ब्रह्म में स्थिति में है, मतलब क्या कि जो व्यक्ति सोचता है कि जो परम शक्तिमान भग- है तो वो एक प्रकाश है। तो इसका उदाहरण है चतुष्कुमार। तो जो चार कुमार है ब्रह्मा जी के पुत्र, तो वो पहले ब्रह्मवादी थे। उनका क्या मानना था कि ब्रह्म ही साक्षात मतलब मतलब भगवान का अंतिम स्तर है। लेकिन भगवान का अंतिम स्तर जो है वो तो साक्षात उनका व्यक्तिगत रूप है, निराकार प्रकाश नहीं। तो फिर जब भागवत पुराण में एक कथा आती है तीसरे स्कंद में कि जब चतुष्कुमार वैकुंठ के द्वार पर गए और वैकुंठ के द्वार पर वो खड़े थे, तो उस समय क्या हुआ कि भगवान के चरण में तुलसी रहती है हमेशा। तो भगवान के चरण के तुलसी के दल के ऊपर से वायु ने प्र, उसमें उसमें से गई, मतलब उसमें से प्र, प्रवास किया। तो वायु की जो गंध है वो उस तुलसी के जो पत्ते उसका सुगंध लेके वो आगे गई और वो जब उनके नाकों में गई तो उस समय फिर वो जो निराकारवादी जो थे या जो ब्रह्मवादी जो चतुष्कुमार थे वो भक्त बन गए। और फिर उन्हें पता चला कि भगवान जो है वो केवल प्रकाश नहीं है, तो उनका एक व्यक्तिगत रूप है। तो इसलिए जब तक कोई भी आध्यात्मिक ज्ञान हमको प्राप्त नहीं होता तब तक हम यही सोचते रहेंगे हमारा कभी प्रगति नहीं होगा। इस पर आगे पढ़िए।
अतएव तक उठ जाने के बाद भी यदि भगवान की भक्ति नहीं की जाती तो नीचे गिरने का भय बना रहता है।
हम्म।
वैदिक भाषा में यह भी कहा गया है, रसो वै सः रसम ह्येवायम लब्धान लब्ध्वानंदी भवति। रस के आगार भगवान श्री कृष्ण को जान लेने पर मनुष्य वास्तव में दिव्य आनंदमय हो जाता है। परमेश्वर छहों ऐश्वर्यों से पूर्ण है और जब भक्त निकट पहुँचता है तो इन छह ऐश्वर्यों का आदान प्रदान होता है। राजा का सेवक लगभग राजा के समान ही पद का भोग करता है। इस प्रकार शाश्वत सुख, अविनाशी सुख तथा शाश्वत जीवन भक्ति के साथ साथ चलते हैं। अतएव भक्ति में ब्रह्म साक्षात्कार या शाश्वतता या अमरता सम्मिलित रहते हैं। भक्ति में प्रवृत्त व्यक्ति में यह पहले से ही प्राप्त रहते हैं।
हाँ, तो यहाँ पर भी प्रभुपाद क्या कह रहे हैं कि जो ब्रह्मवादी लोग हैं, तो हम जैसे सोच अभी हम चर्चा कर रहे थे कि जब भी कोई प्रेम होना चाहिए या प्रेम है तो फिर उसके लिए कम से कम दो लोग होने चाहिए, एक प्रेम प्रेमी और एक प्रेमिका, या फिर जो व्यक्ति प्रेम कर रहा है और जिसपे वो प्रेम कर रहा है। तो लेकिन जो ब्रह्मवादी व्यक्ति वो क्या समझता है कि ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या, तो इसलिए वो सोचता है कि मैं ही भगवान हूँ, मैं ही अकेला हूँ। तो फिर ये जो ब्रह्मवादी लोग हैं तो ये उनका जब आत्मा साक्षात्कार होता है तो वो ब्रह्म ज्योति में जाके रहते हैं।
तो ब्रह्म ज्योति मतलब क्या कि जो वैकुंठ के द्वार है तो वहां पर ये स्थिति बनी रहती है। तो इसका आप, आपको मैं उदाहरण दूंगा। तो जैसे कि अभी आप सब लोग क्लास अटेंड कर रहे हैं, तो अभी हम चर्चा कर रहे हैं, आदान प्रदान कर रहे हैं, तो आपको थोड़ा इंटरेस्ट लग रहा है, कभी बोर लग रहा है, जैसा जो भी लग रहा है। तो लेकिन अभी आपको ऐसा कहा जाए कि अभी आपको क्लास के बाद आपको एक रूम में प्रवेश करना, प्रवेश कर दिया जाएगा और उस रूम में आपको अकेले ही रहना है अभी जिंदगी भर, अगले पचास साल तक आपको उधर ही रहना है। तो क्या आप उधर रहेंगे? आपको सब खाना दिया जाएगा, पीना दिया जाएगा, आपको उधर कोई भूख नहीं लगेगी, आपको बुढ़ापा नहीं आएगा, तो आप उधर रहेंगे क्या?
नहीं।
नहीं रहना चाहेंगे।
प्रभु जी बोर हो जाएंगे, बोर, ऐसा आप बोलेंगे कि नहीं? तो वैसे ही ये जो ब्रह्मवादी लोग हैं, तो ये अभी यहाँ पर इस भौतिक जगत में है। तो ये मैं आपको चित्र शेयर कर चुका हूँ, एक मिनट मैं स्क्रीन मिनिमाइज करता हूँ। तो इस चित्र में हम देख रहे हैं कि ये भौतिक जगत है। तो भौतिक जगत में ये जो ब्रह्मवादी लोग हैं ये जीवन बिताते हैं, तो उनको लगता है कि अरे जहां पर भी मैं जाता हूँ तो त्रिगुण माया है, कहीं सत्व गुण है, कहीं रजोगुण तमोगुण, तो मुझे इससे कुछ भी, मुझे बहुत समस्या ही हो रही है, तकलीफ ही हो रही है, तो इसलिए मुझे ये सब कुछ भी नहीं चाहिए, तो मैं जा रहा हूँ ब्रह्म ज्योति में। ब्रह्म ज्योति मतलब क्या? तो जब उनका मृत्यु होता है तो वो ब्रह्म के ऊपर ध्यान करते हैं। तो ये ब्रह्म कहाँ पर है? तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर ये, ये नीचे वाला जो है नीला वाला, ये भौतिक जगत है, और ऊपर ये जो दिख रहा है नीला वाला, नीला, ये है आध्यात्मिक जगत, नीला वाला, और बीच में ये ब्रह्म ज्योति है, दिख रहा है ग्रे कलर का, यहाँ पर देखो कैलाश है। तो ये कैलाश जो है ये ब्रह्म ज्योति के नीचे ही है। तो ब्रह्म ज्योति में ये, ये क्या है? सिर्फ प्रकाश। आपको क्या दिख रहा है अभी? अभी आपको क्या दिख रहा है? सब जगह प्रकाश है, कोई भी नहीं, आप अकेले ही है, ठीक है नहीं? तो ऐसी स्थिति में आपको जिंदगी भर रहना होगा, या वो लोग रहते हैं तो उसमें कोई भी आपको परेशान नहीं करेगा, कोई आपको फोन कॉल नहीं करेगा, है ना, कोई आपको भूख भी नहीं लगेगी, आप उधर मरेंगे भी नहीं। तो फिर ऐसा कितना दिन आप रह पाएंगे? नहीं रह पाएंगे, क्योंकि आत्मा का स्वभाव, आत्मा का स्वभाव क्या?
रह- रह- नहीं रह नहीं रह पाएंगे प्रभु जी।
हाँ हाँ, अच्छा, मुझे लगा आपको रहना है ऐसा करके।
नहीं।
तो इसीलिए ऐसा आप जिंदगी भर नहीं रह सकते। तो क्यों नहीं रह सकते? मैं तो इतना बोर हो कि मुझे अभी किसी से भी नहीं मिलना है। ठीक है, किसी से भी नहीं मिलना है तो आप एक घंटा चुप रहेंगे, एक दिन रहेंगे, आप बहुत, आप जैसे बहुत सिद्ध व्यक्ति तो विपश्यना मेडिटेशन करके होता है, उसमें आप सात दिन तक आपको एक रूम में बंद किया जाता है, फिर भी उसमें से लोग तड़प तड़प के बाहर आते हैं।
तो इसलिए बहुत मुश्किल है। क्यों? क्योंकि प्रभुपाद जी कहते हैं कि आत्मा का स्वभाव क्या है? To love and to serve. तो प्रेम करना और सेवा करना ये आत्मा का स्वभाव है, मूल स्वभाव या उसका धर्म है। तो कोई ना कोई व्यक्ति हमें चाहिए जिससे हम प्रेम करेंगे और जिसका हम सेवा करेंगे। तो हम अभी आप सब माता है, तो आप सबके पुत्र पुत्रियाँ है, तो आपको उनसे बहुत लगाव है, तो इसलिए आप उससे, आपको उनसे प्रेम है, इसलिए आप उनके लिए उनका जो पसंद का खाना वो बनाते हैं। क्यों? क्योंकि आपको उनसे प्रेम है। तो इसलिए अगर आप किसी का सेवा कर रहे हैं मतलब आपको उससे प्रेम है, है ना। तो अगर कोई पुत्र, आपका पुत्र या आपकी पुत्री आपके पास आती है कि माता जी, माँ मुझे भूख लगी है, मुझे खाना दो, तो बोले अरे मैं तो तुमसे प्रेम करती हूँ। तो नहीं, मुझे बहुत जोर से भूख लगी है माँ, मैं सुबह से कुछ भी नहीं खाया, मुझे अभी का अभी कुछ चाहिए खाने के लिए। बेटा मैंने कहा तुमसे मैं प्रेम करती हूँ। अरे मुझे भूख लगी, आप भी क्या अभी दो। तो बोले नहीं, तो फिर मैं तुमसे प्रेम करती हूँ, तो फिर अगर मुझसे प्रेम हो तो फिर मुझे के लिए कुछ, मेरे लिए कुछ बनाओ खाने के लिए, मेरा जो पसंद का है वो बनाओ, ऐसा हम वो बोलेगी नहीं आपके पुत्र या पुत्री। तो इसलिए दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो आप देखिए आपके जिंदगी में कि जिसकी सेवा आप हमेशा करना चाहते हो तो मतलब आप उससे प्रेम करते हो, या फिर आप जिससे प्रेम करते हो आप उसकी सेवा करोगे, ऐसा। तो ये आत्मा का धर्म है। तो इस भारतवर्ष में या ये हमारे भारत भूमि में कैसे कि घर में एक से ज्यादा लोग रहते हैं, जैसे पति पत्नी एक साथ रहते हैं, बच्चे एक साथ रहते हैं, और अभी के जमाने में जो भाग्यवान है उनके दादा, मतलब दादा दादी भी रहते हैं, या जो ससुर और सास भी एक साथ रहते हैं। तो हमेशा प्रेम का आदान प्रदान होते रहता है। हालाँकि अगर सास खराब हो तो कोई पड़ोसन रहती है, उससे आप बात कर सकते हैं, आप पर्दे खोल सकते हैं, तो कोई ना कोई आपको मिल जाता है आपका दिल खुला करने के लिए, आदान प्रदान करने के लिए। लेकिन जो पाश्चात्य देश जैसे अमेरिका हो गया, लंदन हो गया, वहाँ पर ऐसा कोई नहीं रहता है। वो पति पत्नी एक साथ शादी करते हैं, फिर बाद में उनका मन भरेगा तो कहीं और चले जाते हैं, तो फिर उनके साथ फिर किसके साथ अपना प्रेम व्यक्त करे, तो कोई भी नहीं है। तो फिर वो लोग क्या करते हैं, फिर वो कुत्ता रखते हैं। फिर जैसे वो आता है तो कुत्ता खुश होता है, अरे मालिक आ गया, मालिक आ गया, फिर पूंछ हिलाता है, तो एटलीस्ट कोई तो व्यक्ति मेरे से आदान प्रदान कर रहा है। तो इस तरह से उनकी जिंदगी कट जाती है। तो लेकिन यहाँ पर भी हम देखेंगे कि वो जो कुत्ता है वो एक जीवात्मा है, तो दो व्यक्ति होने चाहिए प्रेम करने के लिए। तो लेकिन अभी आपको ये जो उजाला दिख रहा है ये ब्रह्म ज्योति है। तो यहाँ पर अगर आत्मा चला भी जाए तो भी कुछ सेवा न होने के कारण या कोई व्यक्ति नहीं वापस वो उसका पतन होता है, ऐसा प्रभुपाद जी कह रहे हैं इस श्लोक में। तो इसलिए फिर वापस वो ब्रह्म ज्योति से पतन होके कहाँ पर आता है, वापस वो वहाँ से पतन होके वापस फिर आपके पड़ोस में आएगा वो।
चाहिए?
घर में। तो इस तरह से।
चाहिए तो नहीं कल दूँ?
और वहां पर ही हम देखेंगे ये एक चीज, ये एक ऑप्शन उसको होता है। दूसरा ऑप्शन क्या होता है कि अगर वो उधर ही बहुत दिनों से पड़ा हुआ है तो फिर उसके ऊपर ये देखते हैं ये कौन है, कैलाश। तो वैष्णवा नाम यथा शंभु, तो जो भगवान शंकर है वो भी ब्रह्मज्योति के पास में रहते हैं। तो जो लोग ऐसे ब्रह्मवादी लोग हैं तो उन पर भगवान शिव दया करते हैं कि अरे क्या बीच में लटक गए, ना इधर के ना उधर के। तो फिर वो क्या करते हैं कि हर रोज मतलब शाम को हरिनाम संकीर्तन करके इस ब्रह्मज्योति से प्रवास कर प्रवास करते हैं या उनका सफर करते हैं। तो फिर उनके हरिनाम से आकर्षित होकर बहुत सारे जो ब्रह्मवादी लोग हैं वो भक्त बन जाते हैं और वो भगवत धाम ऊपर चले जाते हैं, इधर से इधर से ऊपर चले जाते हैं ऐसे। तो इस तरह से उनकी प्रगति होती है। तो इसलिए जो ब्रह्मवादी लोग हैं उनका बहुत ही बुरा परिस्थिति है। तो फिर अभी आपका नेक्स्ट सवाल हो सकता है कि प्रभु जी ये ब्रह्मवादी लोग हमें कहाँ मिलेंगे देखने के लिए।
दीदी आप चलो जरा, मैं काम कर लूंगी बात।
तो इसलिए ब्रह्मवादी जो लोग हैं तो ये ऐसे लोग होते हैं जो अभी बहुत मुश्किल है मिलने के लिए, लेकिन फिर भी आप अगर देखेंगे तो हमारे भक्तों में भी एक, एक दृष्टिकोण से कोई भक्त ब्रह्मवादी भी हो सकते हैं। तो जैसे हम देखते कि जो भक्त आ, सब्जी कटिंग कर रहे हैं, कीर्तन कर रहे हैं, लेक्चर, तो उनको बहुत आनंद आ रहा है। तो कुकिंग करने में बहुत सारी समस्या है, फिर भी उसको सहन करके वो, वो ये नहीं देख रहे मुझे तकलीफ हो रही है कि मुझे फायदा हो रहा है, लेकिन भगवान का सेवा हो रहा है इसमें वो खुश है। तो ऐसे जो भक्त है तो वो शुद्ध भक्ति कर रहे हैं। लेकिन कुछ भक्त है जो उनको लग रहा है कि अरे बहुत तकलीफ हो रही है, सुबह उठना पड़ रहा है, इतना सेवा करना पड़ रहा है, तो फिर उनको क्या है कि ऐसा हो रहा है, तो फिर हम उनको क्या आप बाहर जाओ, बाहर रहो भौतिक जगत में, तो नहीं उधर तो और भी तकलीफ है, उधर कंपनी में जाना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा, फिर पड़ोसी चिल्लाएंगे, तो हमें नॉनवेज भी नहीं खाना, हमको अ, पड़ोसी का समस्या भी नहीं चाहिए, हमको मोहल्ला वालों का शोर भी नहीं चाहिए, मोहल्ला वाले का दादागिरी भी नहीं चाहिए, लेकिन हमको मंदिर में भी पूरा सेवा नहीं करना है, हमको सिर्फ आराम करना है। तो ऐसे भी जो भक्त है उनको भी हम कुछ कैटेगरी में कैटेगराइज करेंगे ब्रह्मज्योति वाले, तो वो जाके छुप जाते कहीं पे इस तरह से। तो लेकिन अगर ऐसा ब्रह्मज्योति स्थिति खुद का बना लेंगे भक्ति में भी, तो भी आप ज्यादा दिन उसको मेंटेन नहीं कर पाएंगे, तो फिर वापस आपका पतन होगा। फिर या तो आप भक्ति में लगे या तो फिर भौतिक जो है भौतिकवादी बन जाएंगे। लेकिन भौतिकवादी अगर आप बन भी गए तो भी भगवान आपको छोड़ेंगे नहीं, तो वापस आपको वो वापस भगवत धाम लेके ही जाएंगे। तो इस तरह से भी हम समझ सकते हैं कि ये ब्रह्मवादी का कंसेप्ट क्या है इस तरह से। तो अभी हम आगे पढ़ेंगे। आप सवाल पूछना चाहते हैं माता जी?
प्रभु जी थोड़ा रेलेवेंट तो नहीं है आ, लेकिन ये आपने दिखाया ना आ, शिव वाला सदा शिव, ये सदा शिव और शिव में मैं जानना चाहती थी कि क्या डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है, कुछ डिफरेंस है भी या नहीं?
हम्म। हम्म। हाँ, ये इसका उत्तर माता जी मैं एक, अ, साढ़े चार के बाद दूँगा, चलेगा?
हाँ अभी, हाँ अभी नहीं, हाँ जी हाँ जी।
हाँ, तो अभी हम ये कंप्लीट कर लेते हैं कि हमारा ट्रेन बहुत स्लो चल रहा है। <laughs> तो हालाँकि हम दिव्य अ, मतलब वस्तु की चर्चा कर, लेकिन हम इस भौतिक शरीर में हैं, तो इसलिए अ, हम इसका चर्चा करेंगे, साढ़े चार के बाद चर्चा करेंगे। ठीक है। हम्म। तो अ, सुमंगल सखा प्रभु, आप अभी इसके आगे पढ़िए प्रभु जी।
जीव यद्यपि स्वभाव से ब्रह्म होता है, लेकिन उसमें भौतिक जगत का पर प्रभुत्व जताने की इच्छा रहती है, जिसके कारण वह नीचे गिरता है। अपनी स्वाभाविक स्थिति में जीव तीनों गुणों से परे होता है, लेकिन प्रकृति के संसर्ग से वह अपने को तीनों गुणों सतो, रजो तथा तमो गुण में बाँध लेता है। इन्हीं तीनों गुणों के संसर्ग के कारण उसमें भौतिक जगत पर प्रभुत्व जताने की इच्छा होती है। पूर्ण कृष्ण भावना भावित भावनामृत में भक्ति में प्रवृत्त होने पर वह दिव्य पद को प्राप्त होता है और उसमें प्रकृति को वश में करने की जो इच्छा होती है वह दूर हो जाती है। अतएव भक्तों की संगति करके भक्ति भक्ति की नौ विधियाँ श्रवण, कीर्तन, स्मरण आदि का अभ्यास करना चाहिए। धीरे धीरे ऐसी संगति से तथा गुरु के प्रभाव से मनुष्य की प्रभुता जताने वाली इच्छा समाप्त हो जाएगी और वह भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में दृढ़ता पूर्वक स्थित हो जाएगा।
हाँ, एक मिनट ना प्रभु जी, एक मिनट।
इस विधि की हाँ।
तो यहाँ पर अभी प्रभु जी और एक चीज कह रहे हैं कि अगर आप ब्रह्म ज्योति में चले भी गए तो, लेकिन अगर आपकी वृत्ति, अगर आप ब्रह्म अ, स्थिति पे चले गए तो उस समय आपका ये प्रभुत्व जमाने की जो स्थिति है वो नहीं रहेगी। लेकिन अगर है भी तो हम देखते हैं कि जो जीवात्मा, साधारण जीवात्मा है, उसकी हमेशा प्रवृत्ति कि मैं किसी न किसी को कंट्रोल करूँ, कि मैं राजा बनूं और सारे लोग मेरी प्रजा बने, हर जगह मेरा जय जयकार हो, बड़े बड़े प्राइम मिनिस्टर लोग मेरे को मुझे नमस्कार करे, ऐसा हर एक की इच्छा होती है, है ना? या मैं सबसे सुंदर हो जाऊँ, या मैं सबसे शक्तिशाली हो जाऊँ। तो सबसे सुंदर होना, सबसे शक्तिशाली होना, सबसे ज्ञानवान होना, सबसे वैरागी होना, तो ये सब जो व्यक्ति सोच रहे, तो मतलब ये जो ऐसा व्यक्ति सोच रहा है वो क्या सोच रहा है? अगर आप इसका चिंतन करें तो आपको पता चले कि वो कृष्ण बनना चाहता है, है कि नहीं? <clears throat> तो कंट्रोल करना चाहता है, सभी गोपियाँ मेरी तरफ, मेरे मैं बीच में होना चाहिए और सभी गोपियाँ मेरी तरफ गोल गोल घूमनी चाहिए, सभी लड़कियाँ मेरी तरफ गोल गोल घूमनी चाहिए, ऐसा उसका इच्छा होता है। तो ये जो है वो जीवात्मा हर जगह प्रभुत्व जमाने की कोशिश करता है।
तो तो इस तरह से ये जो प्रभुत्व जाने की जो आ, उसकी वृत्ति है, तो ये सबसे खतरनाक है, इसके वजह से वो इस भौतिक त्रिगुण में फंस जाता है। लेकिन यहाँ पर प्रभुपाद जी कह रहे कि अगर हम वैष्णव का संग करेंगे और गुरु का अगर कृपा होगा तो गुरु हमें बताए कि अरे आप बॉस नहीं आप दास है, आप बॉस नहीं आप दास है, आप भगवान के दास है। और आप किस तरह से इस भौतिक जगत में फंस चुके हैं, अगर आप इसको ध्यान करेंगे तो फिर धीरे धीरे आपका ये जो प्रभुत्व जमाने की जो है डोमिनेटिंग नेचर जो है वो कम हो जाएगा और आप फिर भगवान के प्रेम भक्ति में दृढ़तापूर्वक स्थित हो, हो जाएँगे। तो अभी आगे बढ़िए प्रभु जी।
इस विधि की संस्तुति इस अध्याय के बाईसवें श्लोक से लेकर इस अंतिम श्लोक तक की गई है। भगवान की भक्ति अतीव सरल है। मनुष्य को चाहिए कि भगवान की सेवा में लगे, श्री विग्रह को अर्पित भोजन का उच्छिष्ट खाए, भगवान के चरण कमलों पर चढ़ाए गए पुष्पों की, सुग, की सुगंध सूंघे, भगवान के
हाँ एक मिनट प्रभु जी, हाँ रुकिए। तो अभी इसलिए हमारा जो स्वभाव है प्रभुत्व करने का, तो उसको अगर हमें मिटाना है और हमें उस ब्रह्म स्तर पर पहुँचना है या भगवान की शुद्ध भक्ति करना, तो हमें क्या क्या करना चाहिए, प्रभुपाद हमें लिस्ट दे रहे हैं अभी। तो अभी सुबह का पढ़िए वो लिस्ट में प्रभुपाद जी क्या क्या बोल रहे हैं। हम्म।
हम्म, भगवान की भक्ति अतीव सरल है। मनुष्य को चाहिए कि भगवान की सेवा में लगे, श्री विग्रह को अर्पित भोजन का उच्छिष्ट खाए, भगवान के चरण कमलों पर चढ़ाए गए पुष्पों की सुगंध सूंघे, भगवान के लीला स्थलों का दर्शन करे, भगवान के विभिन्न कार्यकलापों और उनके भक्तों के साथ प्रेम विनिमय के बारे में पढ़े, सदा हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हम्म। तो हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
इस महामंत्र की दिव्य ध्वनि का कीर्तन करे और भगवान तथा उनके भक्तों के आविर्भाव तथा निरोध तिरोधानों निरोधानों को मनाने वाले दिनों में उपवास करे। ऐसा करने से मनुष्य समस्त भौतिक गतिविधियों से विरक्त हो जाएगा। इस प्रकार जो व्यक्ति अपने को ब्रह्म ज्योति या ब्रह्म बोध के विभिन्न प्रकारों में स्थित कर सकता है, वह गुणात्मक रूप से भगवान के तुल्य है।
इस प्रकार हम
इस प्रकार श्रीमद् भगवद गीता के चौदहवें अध्याय प्रकृति के तीन गुण का भक्ति वेदांत तात्पर्य पूर्ण हुआ।
हरि बोल। ठीक है। हाँ तो अभी यहाँ पर अ, धन्यवाद। तो यहाँ पर अभी प्रभुपाद जी क्या कह रहे हैं, जो हमने चर्चा किया कि जो जीवात्मा है वो अ, भौतिक प्रकृति में फंसा हुआ है, लोहा बन चुका है, तो अभी उसको पारसमणि बनना है। तो पारसमणि सॉरी पारसमणि से उसको स्पर्श करके सोना बनना है। तो यहाँ पर इसलिए जितना हम लोहे को घिसेंगे पारसमणि के ऊपर या पारसमणि को लोहे पर घिसेंगे, तो उतना ज्यादा लोहा जल्दी सोना बन जाएगा। तो फिर वो जो घिसना क्या है, तो यहाँ पर प्रभु जी कह रहे कि आ, भगवान का उच्चिष्ट खाना चाहिए, तो मतलब आपके अंदर अभी जो जाएगा वो पारसमणि जाएगा, है ना, भगवान का प्रसाद, तो आपका उतना लोहा अंदर से ही होगा ऐसा। अच्छा, फिर भगवान के चरण कमल का चढ़ाए फूलों को सुगंध लेना चाहिए, तो नाक से भी पारसमणि गया। फिर लीला स्थलों को दर्शन कर तो आँखों से गया, है ना। फिर भगवान के विभिन्न कार्यकलाप और उनके भक्ति के साथ प्रेममय बारे में पढ़े, सदा पढ़े और पढ़े मतलब कि आँखों से आएगा, और सुने, हरे कृष्णा मंत्र को सुनेंगे ना तो कानों से आएगा, तो कानों से पारसमणि गया, नाक से गया, आँख से गया, पैर से गया, तो पूरा आपको उसमें डुबा रहे, है ना। आध्यात्मिक ज्ञान में, आध्यात्मिक चेतना में, आध्यात्मिक लोगों में आपको रहना। फिर महामंत्र ध्वनि का कीर्तन और भगवान तथा उनके भक्तों का निवेदन में आपको उपवास कर दो, मतलब अभी हम हमारे मन में आचारों का ध्यान कर रहे हैं। तो इस तरह से हर एक जो क्रिया है कृष्ण भावनामृत की, तो वो आपको आध्यात्मिक अंगों का स्पर्श कराएगी, और ऐसा आध्यात्मिक स्पर्श होते होते फिर आप जो है वो ब्रह्मभूत के स्टेज को पहुँच जाएँगे। ठीक है, तो ऐसा ये है। तो यहाँ पर चौदहवां अध्याय खत्म होता है और अभी पंद्रहवां अध्याय शुरू होगा। तो अभी मैं पंद्रहवां अध्याय शुरू करता हूँ। तो इसलिए अब तक किसी को यहाँ तक कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। माता जी का सवाल लास्ट में लेंगे हम। चौदहवें अध्याय में कोई सवाल है किसी को?
हरे कृष्ण प्रभु जी।
हाँ, हरे कृष्णा।
प्रभु जी आपने बताया था कि जो माला करते हैं हम सुबह के टाइम, जिससे नींद आने लगती है तो तमोगुण में आ जाते हैं, हम ये सोचते हैं, तो उसको कैसे दूर करें?
हम्म।
घूम घूम के भी कर सकते हैं ना माला,
अभी उसमें कैसा है कि अ,
जिससे हमें नींद ना आए।
हाँ, उसमें कैसा है कि अभी दो चीजें, एक तो हमें जप के ऊपर ध्यान बढ़ाना चाहिए, तो उसके लिए हमें और शक्ति होनी चाहिए, इच्छा शक्ति और शारीरिक शक्ति भी। तो इच्छा शक्ति तो श्रवण से आएगी, शारीरिक शक्ति जो है अभी आपका जो एज है उसके हिसाब से आपको नींद पूरी लेनी चाहिए और सात्विक आहार करना चाहिए। तो आप अगर जो कच्चा अन्न वो खाएँगे जो आपको पच सकता है, ऐसे फल हो गए जो आपके प्रकृति के अनु, अनुकूल है, तो फिर क्या होगा, आपका शरीर में शक्ति आएगा, तो फिर आप वो कर पाएँगे। लेकिन ये करने के बावजूद भी आपको नींद आएगी, तो फिर उसको आपको जैसे आप चल के जब कर सकते हैं, है ना, तो उससे भी आपका जप में ध्यान लगेगा। लेकिन इसके बावजूद भी आपका जप अच्छा नहीं हुआ, अगर आपके पड़ोसी आपको परेशान कर रहे हैं, तो पड़ोसी परेशान कर रहे हैं तो वो पड़ोसी क्यों परेशान कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि पिछले जन्म में आपने उनको परेशान किया होगा, तो इसलिए हमारे पिछले जन्म में जो हमने तमोगुणी कार्य किए उसका भी असर इस जन्म में होता है। तो इसको तो हम हटा नहीं सकते अभी, तो इसलिए इसको हटाने के लिए वापस हमको भगवान का शरण लेना है। तो भगवान का शरण लेना तो हमको फिर क्या करना है कि जो प- पड़ोसी से हमारा जो वैर है या जो भी है, तो हमें हमको उसको सहन करना है और और वैर नहीं बढ़ाना है। तो आप उसको सहन करेंगे, सहन करें तो फिर क्या होगा, आपके पड़ोसी समझेंगे अरे अब ये साधु व्यक्ति बन गया अभी। तो फिर धीरे धीरे आपका जो कर्म है वो खत्म हो जाएगा। तो फिर फिर वापस आप अच्छे से जप, तो ऐसा इसका कोई लिमिट नहीं है। इसलिए अच्छा जप करने के लिए आपको सब कुछ करना पड़ेगा। तो अच्छा जप करने के लिए आपको पूरा जीवन देना पड़ेगा, अनेक जीवन देने पड़ेंगे, तभी आपका जप अच्छा होगा। लेकिन एक प्रैक्टिकल स्तर पर आपको क्या है कि आपको अच्छा नहीं लेना है, अच्छा प्रसाद लेना है, किसी से झगड़ा नहीं करना है, और अ, हो सके तो थोड़ा आप व्यायाम करेंगे जो आपसे हो सके। अभी इस उम्र में मुझे पता नहीं, लेकिन जैसे थोड़ा योगा करेंगे, थोड़ा स्ट्रेचिंग करेंगे, क्योंकि हम आत्मा दिव्य स्तर पर है, लेकिन हम ये जो आत्मा है ये शरीर के अंदर फंस चुका है। तो इसलिए अभी शरीर के जो नियम है उसको पालन करने पड़ेंगे। तो अगर शरीर सो रहा है तो फिर वो उसका प्रभाव आत्मा पर भी पड़ेगा, क्योंकि वो आत्मा उसमें फंस चुका है। तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, ये भगवद गीता को पढ़कर हम उस आत्मा को शरीर से बाहर निकालने का कोशिश कर रहे हैं। तो लेकिन शरीर से उसको बाहर निकालने के लिए शरीर से ही वो निकलेगा, तो इसलिए हमको हमारे इच्छा, ज्ञान और जो भी हमको साधन हमारे पास अभी है जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे हम उसको निकालने का प्रयास करना चाहिए। तो इसलिए आप अभी क्या कर सकते हैं कि आपके कोई अगर मित्र या दोस्त है जो अच्छा जप कर दिया है, जो सोते नहीं है, या फिर घर में कोई आपकी जैसे पोती है जो कभी सोते नहीं है अच्छा, तो फिर आप उनका अगर संग करेंगे तो फिर आपको उनको देखकर प्रेरणा मिलेगी, हाँ मुझे भी अच्छा जप कर, तो उनको हालाँकि आपको नींद लेकिन उनको देखकर आपको प्रेरणा मिलेगी। तो ऐसे जो व्यक्ति अच्छा जप करते हैं उनका अगर आप संग करेंगे तो आपको उससे आ, मतलब उससे आप बाहर आ पाएँगे। वैसे ही आप किसी व्यक्ति को बुलाएँगे, मैं जब सो गए तो मुझे उठाइए, तो ऐसा भी आप बाहर से मदद लेके आपका जपा सुधार सकती है। लेकिन ये टेम्पररी होगा, तो इसलिए आपको तीन लेवल पर वर्क करना है। एक, अभी वर्तमान स्थिति में हम क्या कर सकते हैं उसके ऊपर, फिर दूसरा कि अभी एक दो महीने में या एक साल के अंदर मैं ऐसा क्या करूँ कि जिससे मेरा जपा सुधर जाए, ऐसा कि मैं भाई अभी छह महीने तक मैं शाकाहारी करूँगी, जो मतलब कच्चे कच्चा अन्न ज्यादा खाऊँगी, तो उससे आपका और प्रगति होगा। और फिर लॉन्ग टर्म में जिंदगी के अं- अंत तक मुझे क्या अचीव करना है, ऐसा आप टारगेट करके चलेंगे तो फिर अच्छा जप होगा। ठीक है माता जी।
ठीक है प्रभु जी, थैंक यू।
ये पूरा हमारा परिक्रम या जो उपक्रम है ये उसी के लिए है। तो इसलिए जब अच्छा पठन करेंगे तो ये अच्छा जप होगा। अच्छा, तो इसलिए अब ये जो हमने कल चर्चा की जपा, कि फोन करते करते जपा नहीं करना चाहिए, है ना। तो क्योंकि जपा दिव्य है।
हम्म।
तो फिर ये जो हम क्लास अभी ले रहे, भगवद गीता हम पढ़ रही है, मेरे पास भगवद गीता है, ये हम पढ़ रहे हैं, तो ये दिव्य है कि नहीं है?
अभी हम जो ज्ञान का चर्चा किया वो दिव्य है कि नहीं है? तो फिर अगर हम फोन पे बात करते करते या कुछ कुकिंग करते करते या अगर हम जैसे हमेशा हम नहीं करते लेकिन हम अब जर्नी करते करते अगर कर रहे, हालाँकि जानबूझ के नहीं कर रहे, लेकिन फिर भी फिर उतना उतना हमारा जो अटेंशन है या ध्यान है वो उतना कम होगा कि नहीं, तो उतना फिर हमारा ऊपर असर होगा। तो इसलिए जो भी कार्य हम कर रहे हैं तो उसको हमें पूरी चेतना के साथ और पूरे मन लगे करना चाहिए, तो उतना तमोगुण कम होगा। तो फिर उतना जितना तमोगुण कम होगा उतना हमारा प्रगति होगा। लेकिन फिर भी जो हमने अभी कर्म पिछले जन्म में किए और जो हमने अब तक जो हमारा पुराना हिसाब है तो उसका भी तो बिल हमको ही चुकाना पड़ेगा ना। तो वो चीज पे अभी हम कुछ नहीं कर सकते। तो इस तरह से अभी आपकी बहू आपका सुन नहीं रही है तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, फिर उसको आपको खुद ही सोचना पड़ेगा कि अभी क्या मुझे करना चाहिए, है ना, इस तरह से। तो ऐसे ये जो कोई कोई चीज है उसमें आप कोई समाधान अभी नहीं कर सकते, या जो आपके काउंसलर आपको बता पाएँगे क्या करना चाहिए, इस तरह से। ठीक है।
ठीक है ठीक है।
हम्म। तो और कोई सवाल चौदह अध्याय पर? ठीक है, तो अभी हम पंद्रहवें अध्याय पर जाएँगे। तो अभी हमने यहाँ तक देखा कि अर्जुन ने सवाल पूछा कि भाई ये प्रकृति पुरुष पुरुष प्रकृति क्या है, पुरुष क्या है, ज्ञान क्या है, क्षेत्र क्या है, क्षेत्र क्या है, ये सब पूछा। तो फिर हमें पता चला कि हमारा जो शरीर है तो वो जो है उसके अंदर आत्मा है। तो अभी हमने भगवद्गीता पढ़नी शुरू की तो हमने पहले पहले हम भक्त नहीं थे, हमें क्या लगा कि हम ये शरीर है। फिर बाद में हम भक्ति में आए तो हमें बताया कि आप ये शरीर नहीं हो, आप आत्मा हो। तो भगवद्गीता यूनिट वन में हमने क्या पढ़ा कि हम शरीर नहीं, हम आत्मा है। फिर यूनिट टू में हमने क्या पढ़ा कि हम शरीर नहीं, हम आत्मा है, लेकिन ये जो आत्मा इसका काम क्या है, आत्मा का काम है भगवान की सेवा करना। तो फिर हम पूरी तरह सेवा में लग गए, पूरी तरह सेवा कर रहे हैं, हमने चार पांच साल बहुत जम के सेवा की। फिर बाद में हमें हमें पता चल रहा है कि हमारा कमर दर्द हो रहा है, नींद आ रही है, अभी पहले से सेवा कर सकते थे वैसा भी नहीं कर पा रहे, अभी हम बुजुर्ग या बूढ़े हो रहे, ऐसा करके। तो फिर अभी यूनिट थ्री में हमें वही सीख रहे हैं कि हम ये शरीर नहीं, हम आत्मा है, हम आत्मा का धर्म है भगवान की सेवा करना। तो लेकिन आत्मा दिव्य है, लेकिन दिव्य जो आत्मा है वो अभी दिव्यता का जो क्षमता है उसके हिसाब से कार्य नहीं कर सकता, क्योंकि वो शरीर में फंसा हुआ है। तो इसलिए अभी हम शरीर में फंसे हुए आत्मा है। तो शरीर में किस तरह से हम बुरी तरह से फंसे हुए हैं, तो ये भगवान ने हमें चौदहवें अध्याय में बताया, एक और चार ऐसा मैं बता रहा हूँ। तो चौदह अध्याय में भगवान ने क्या बताया कि ये जो आपका शरीर है तो ये कैसे बना हुआ है, तीन गुणों से बना हुआ है, सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण। और ये तीन गुणों से आपका पूरा शरीर बांधा हुआ है।
जैसे भी किसी का हाथ है तो ये एक ही हाथ जो है सतोगुण में हो सकता है, किसी का हाथ सतोगुण में है, किसी का हाथ तमोगुण में है, किसी का हाथ रजोगुण में है। तो जो माताएँ अच्छा प्रसाद बनाती है उनका हाथ अगर खाने के मामले में तो उनका हाथ सतोगुण में है। जो माता ज्यादा उसमें मचा मसाला डालती है तो उनका हाथ रजोगुण में है। और जिनका खाना जल जाता है, कच्चा पका रह जाता है, चाय में मतलब हर्बल चाय में शक्कर के जगह नमक डाल देते हैं तो उनका हाथ तमोगुण में है। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं। तो हर एक क्रिया हमारी जो है, विचार, ये सब अलग अलग गुण में बंधे हुए हैं, तो इससे हमको अभी बाहर निकलना है। तो भी इस चौदह अध्याय के अंत में भगवान ने बताया कि सिर्फ भक्ति से ही हम इसे बाहर निकल सकते हैं। तो हमें अगर इसे बाहर निकलना है तो हमें क्या करना चाहिए कि जो व्यक्ति इसको तीन गुणों के पार हो चुका है उसका हमें पद अनुचरण करना चाहिए, पद अनुसरण करना चाहिए। तो तीन गुणों से व्यक्ति बाहर निकल चुका है तो वो कैसे बाहर निकलता है? तो भगवान ने बताया कि प्रकाशम च प्रवृत्ति, तो जब प्रकाश होता है, जब सत्वगुण आता है, जब रजोगुण आता है अचानक से, तमोगुण अचानक से, तो वो व्यक्ति विचलित नहीं होता है, उसको देखता है कि कौन सा गुण आया है, उसको पहले पहचानता है और फिर पहचान के उसको भगवान के सेवा में लगाता है। तो इस चौदह अध्याय में हमने देखा कि हमें कैसे पहचानना चाहिए, हमने ज्ञान का ये किया। तो लेकिन इस चौदह अध्याय से हमें ये पता चला कि हमें ज्ञान प्राप्त होना चाहिए। जब हमें ज्ञान मिलेगा तभी हम इसको पहचान पाएंगे और तभी हम भगवान की तरफ जा पाएंगे। लेकिन फिर इसलिए ज्ञान कहाँ पर प्राप्त करेंगे हम माता जी? तो ज्ञान प्राप्त करने का सबसे ऊंचा तरीका कौन सा है, कोई बता सकता है?
गुरुजी से।
हाँ गुरुजी से, हाँ नहीं वो तो है, लेकिन गुरुजी कहाँ से ज्ञान प्राप्त करते हैं? उनके गुरुजी से।
शास्त्रों से।
हाँ करेक्ट, शास्त्रों से।
हाँ।
बहुत अच्छा। तो इसलिए शास्त्रों से हमें ज्ञान प्राप्त होता है। तो शास्त्रों का अर्थ है वेद, यानी वेद का अर्थ क्या है? ज्ञान। तो फिर नंदरानी यशोदा माता जी ने सवाल पूछा था कि क्या प्रभु जी अज्ञान मतलब अगर कोई भी भौतिक चीज है उसका अगर मुझे ज्ञान है तो क्या वो भी तमोगुण है? तो हाँ तमोगुण है। तो फिर क्या पूरा भौतिक ज्ञान हमें लेना चाहिए ताकि हम भगवान की भक्ति कर पाए? तो नहीं। तो इसलिए अभी ये पंद्रहवें अध्याय में भगवान यही बता रहे कि आपको ज्ञान होना चाहिए। तो लेकिन कौन सा ज्ञान होना चाहिए? तो भक्ति का ज्ञान होना चाहिए, सारे वेदों का ज्ञान नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से जो ये भौतिक ज्ञान है, तो जो भी ज्ञान है वो अगर भौतिक है लेकिन अगर वो आपको भगवान के भक्ति में मदद कर रहा है तो फिर वो आध्यात्मिक ज्ञान ही हुआ। लेकिन इसके अलावा जो दूसरा ज्ञान वेदों में दिया हुआ है वो ज्ञान अगर आप पढ़ेंगे तो वो तमोगुणी है या अंधकारी है। तो इसलिए ये जो दूसरा ज्ञान दिया है वेदों में उसको हमें नहीं पढ़ना है।
तो ही हम ये आसक्ति से छूट पाएँगे, ऐसा अभी भगवान हमें पंद्रह अध्याय में बताएँगे। ठीक है। तो फिर अगर हम वेदा पढ़ेंगे तो उसमें बहुत सारी चीजें ऐसे दी हुई है जिसको देखकर हम आकर्षित हो जाएँगे। तो लेकिन यहाँ पर भगवान कह रहे कि हमको उसे आकर्षित नहीं होना है। तो लेकिन कोई सुनता नहीं है। तो सभी लोग वेद पढ़ रहे हैं, पंडित जी ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, आयुर्वेद, धनुर्वेद सब लोग पढ़ रहे, पढ़े जा रहे, पढ़े जा रहे, पढ़े जा रहे, कोई सुन नहीं रहा है। फिर भगवान ने क्या किया, भगवान ने एक एनालॉजी बनाया है या एक उपमा भगवान ने दी है वटवृक्ष की। तो वटवृक्ष या अश्वत्थ जो का पेड़ है, तो इसकी उपमा से भगवान अभी हमें बता रहे हैं कि किस तरह से हम इस भौतिक जगत में फंस चुके हैं, अगर हम उससे बाहर निकलना तो कैसे हमें इससे बाहर निकलना चाहिए। तो यही जो है ये पंद्रहवां अध्याय का मूल है। तो किस तरह से हमें ये जो हमारी भौतिक आसक्ति इसको काटना है, तो इसलिए जो ज्ञान है, जो भौतिक ज्ञान है, जो भक्ति के लिए अनुकूल नहीं है, उससे हमें हमारा पीछा निकल छोड़ना है या उसको कट करना है। तो इसलिए वैराग्य के द्वारा ही हम भक्ति में प्रगति कर सकते हैं। तो चौदह अध्याय में जो हमें ज्ञान मिला सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण, तो उस ज्ञान से हमें परीक्षण करना है। सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण से हमें परीक्षण करना है कि ये ये हमारे काम का है कि नहीं है, इससे मेरे भक्ति में प्रगति होगी कि नहीं होगी। और फिर अगर इससे प्रगति हो रही है, कि जैसे अभी माता जी ने सवाल पूछा कि मेरे को जपा में नींद आ रहा है तो मुझे क्या करना चाहिए, तो फिर मैं बोलो कि अगर आप रात को सोते समय दूध में घी डालेंगे और उसमें थोड़ा सा जड़ी बूटी डालेंगे तो फिर आपको अच्छा नींद आएगा और आप फ्रेश रहेंगे तो आपको नींद नहीं आएगा। तो फिर ये ज्ञान भौतिक ज्ञान है ना, आयुर्वेदा का ज्ञान है, लेकिन इससे आपको भक्ति में प्रगति हो तो आप उसको तुरंत इंप्लीमेंट करके आप कर लेंगे, अच्छी बात है। तो आपने किया, भक्ति में प्रगति हो गई। लेकिन अभी ऐसा भी ज्ञान है जिसे हमें पीछा छुड़वाना है, कि जैसे अभी हमारे घर में हमारे जो रिश्तेदार है, पड़ोसी है, या हमें कोई चीज पसंद है, बचपन से बहुत पसंद है, लेकिन वो जैसे आपको कोई मित्र है या आपकी कोई अच्छी मतलब दोस्त है, तो लेकिन वो आपके भक्ति के प्रतिकूल जा रही है, तो अभी उसको मुझे छोड़ना है, उसको मुझे कट करना है, मुझे वो नहीं चाहिए, उससे आपको पीछा छोड़ाना है। तो वो आपको लिफ्ट देती है, सबको मदद करती है भौतिक रूप से, लेकिन वो उसका संग जो है आपको भक्ति में प्रगति करने के लिए अच्छा नहीं है। एक उदाहरण देता हूं मैं, कोई भी चीज ऐसी, तो फिर उसको भी कैसे छोड़े, मेरा मन उसमें लगे, मुझे छोड़ना नहीं है। तो जो भी हमें आदतें अभी लग चुकी है, तो हमने देखा कि ये आदतें जो है मुझे लगी अभी, तो ये तम-, तमोगुण में है, उसको मुझे अभी त्याग देना चाहिए।
कि अभी मैं बहुत ज्यादा बात करती हूँ, प्रजल बहुत करती हूँ, तो वो मुझे कम करना चाहिए। तो जैसे अभी उपदेशामृत में हमने पढ़ा लगा, अत्याहार प्रयासश्च प्रजल्पो नियमाग्रह जनसंगश्च लौल्यम च षड्भिर्भक्ति विनश्यति। तो इसलिए अत्याहार बहुत ज्यादा आप खाएँगे तो क्या होगा, आपको बहुत नींद आएगी, आपको बहुत आलस आएगा, निद्रा आएगा। तो ये मुझे छोड़ना है। और मैं प्रसाद ही खा रहा हूँ, ऐसा नहीं कि <laughs> कुछ और खा रहा हूँ, लेकिन फिर भी वो मेरे भक्ति में बाधा, तो उसको कैसे हम कट करें। इसलिए जो चीजों से हम आसक्त है और जो भक्ति के लिए प्रतिकूल है उसको हम कैसे विरक्त हो, तो उसके लिए भगवान ने अभी हमें पंद्रहवां अध्याय बताया। तो हमें अभी इस पंद्रह अध्याय में सिर्फ काटना है बस, जो जो जरूरी है उसको काटना है। चौदह में हमने देखा कि हमारे, हमने चौदह में हमको किसको देखा, हमने खुद को ही देखा। चौदह में हमने खुद को आईने में देखा कि सतोगुण के हिसाब से मेरा ये क्या होना चाहिए, तमोगुण के हिसाब से, तो हमने सबको देखा। और अभी जो अच्छा है वो तो हम इस्तेमाल कर ही रहे, लेकिन जो बुरा है हम जानते हैं कि ये बुरा है, लेकिन हम उसको काट नहीं रहे, इसलिए हमारा गाड़ी आगे नहीं जा रहा है। तो पंद्रह अध्याय में चौदह में हमने पहचाना, पंद्रह में हम उसको काटेंगे। तो चीज काम करने इसको काटेंगे, तो उसको कैसे काटेंगे अभी भगवान हमको बताएँगे। तो इसलिए भगवान ने क्या बोला है कि ये जो आपका आसक्ति है ये बहुत बड़ा एक पेड़ बन चुका है, जिसका भी वर्णन भगवान करेंगे। तो अभी मैं और पांच मिनट एक्स्ट्रा लूंगा और फिर हम रुकेंगे। तो मैं आपको जस्ट इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ ताकि फिर आप एक हफ्ते तक सोचते रहेंगे, इसके ऊपर विच- विमर्शन करेंगे, क्योंकि ये सब मुनि का विषय है, सभी मुनिगण यहाँ पर है, तो आपको भी मुनि ऐसा सोचना है। तो इसलिए अभी आप मेरे साथ इसका उच्चारण कीजिए। श्री भगवान उवाच।
भगवान
श्री भगवान वाच।
ऊर्ध्वमूलम अधः शाखम
ऊर्ध्वमूल
ऊर्ध्वमूलम् अधःशाखम्
अधशाखम्
अश्वत्थं प्राहुरव्ययम्
अश्वत्थं प्राहुरव्ययम्
अश्वत्थं प्राहुः
छन्दांसि यस्य पर्णानि
छन्दांसि यस्य पर्णानि
छन्दांसि यस्य पर्णानि।
यस्तं वेद स वेदवित्।
यस्तं
यस्तं वेद स वेदवित्।
यः स तं वेद वेदवित्।
हाँ उषा माता जी, इसका अनुवाद अ, आप पढ़ सकते हैं?
जी प्रभु। भगवान ने कहा, कहा जाता है कि एक शाश्वत अश्वत्थ वृक्ष है जिसकी जड़ें तो ऊपर की ओर है और शाखाएं नीचे की ओर, तथा पत्तियां वैदिक स्रोत हैं। जो इस वृक्ष को जानता है वह वेदों का ज्ञाता है।
जाता है।
हम्म, ठीक है। तो इसलिए अभी अ, यहाँ पर मैं थोड़ा वर्णन करूंगा।
तो चौदह अध्याय में हमें हमने देखा कि क्या काम का है तो हमारा। हम्म तो यहाँ पर हमने देखा कि हमारा जो शरीर है उसमें इंद्रिया है, तो इंद्रिया में भी सब तमोगुण फैल चुका है, यानी जो हम देख रहे हैं आतंकवादी फैल चुके हैं, मन में भी आतंकवादी फैल चुके हैं, बुद्धि में भी है, और ईगो अहंकार के साथ। तो इसलिए हमारा मिशन क्या है? स्वच्छ भारत नहीं, स्वच्छ खुद को, मतलब स्वच्छ भक्त। मुझे उसका टाइटल चेंज करना चाहिए। हम्म मिशन स्वच्छ भक्त। तो इसलिए ये भगवान अभी अश्वत्थ वृक्ष या इस वट वृक्ष का उपमा कर रहे हैं। जो वट वृक्ष है तो ये क्या ऐसा है, इसका भगवान ने उदाहरण, तो ऐसा वट वृक्ष ऐसा वास्तव में नहीं है, भगवान इसको इसके उदाहरण द्वारा हमको समझा रहे कि ऐसा वट वृक्ष है जिसकी जो अभी हम देखते हैं जो वट वृक्ष है तो उसमें क्या होता है कि जड़ें होती है जैसे आपको दिख रही है, फिर बाद में उसके शाखाएँ होती है, उपशाखाएँ होती है और उसके पत्ते होते हैं। तो जड़ें नीचे होती है और जो शाखा है वो ऊपर होती है। लेकिन ये जो भगवान कह रहे हैं अभी वट वृक्ष, ये कौन सा है? ऊर्ध्व मूलम। तो उसकी जो शाखा है वो नीचे जा रही है और उसका जो जड़ है ऊपर से। तो ऐसा ये वृक्ष है। तो उसकी जो पत्ते हैं, मैं अभी आपको सिर्फ पत्तों के बारे में बताऊँगा, हम्म? फिर बाद में बाकी का वृक्ष अभी हम अगले इसमें देखेंगे कि अभी पत्ते बता सकता हूँ। तो इसलिए पत्ते क्या है ये? तो ये जो वृक्ष के पत्ते हैं, तो ये जो वेदों में छंदामसी ऐसा मतलब जो वेदों में वर्णन किया है कि आपको भौतिक चीज प्राप्त करने के लिए क्या क्या करना चाहिए, ये उसके पत्ते हैं। तो इसका वर्णन बहुत विस्तार में दिया हुआ है शास्त्रों में, लेकिन इसका एक विस्तार जो है भागवत में भी दिया हुआ है, जो हम आज पढ़ेंगे और क्लास को रोक देंगे। तो जो हमें नहीं करना है वो हम पहले पढ़ेंगे, फिर बाद में हम जो जो करना है फिर हम उसके बाद पढ़ेंगे। हाँ चलिए देखते हैं शेयर होता है कि नहीं। तो श्रीमद् भागवत पुराण के आ, दूसरे स्कंद में तीसरे अध्याय में श्लोक क्रमांक दो से लेकर बारह तक इसका वर्णन किया है। तो उषा माता जी आप पढ़िए इसको, ये, ये बहुत बड़ा श्लोक है, तो अब इसका अनुवाद पढ़िए आप। हम्म।
आप देख देख पा रहे हैं? थोड़ा बड़ा करो फोन।
अभी आए नहीं प्रभु जी।
उषा माता जी, अच्छा इसमें आया ही नहीं। ओके ओके, एक मिनट मैं, हाँ नहीं वो पीडीएफ फाइल अलग जगह ओपन हुआ तो उसको अलग से शेयर करना होगा, एक मिनट।
यस प्रभु, अभी आया नहीं स्क्रीन में।
हाँ, तो पीपीटी से पीडीएफ शेयर नहीं होता, डायरेक्ट पीडीएफ शेयर करना पड़ेगा। हाँ हाँ माता जी पढ़िए अभी। जो व्यक्ति, आपका आवाज नहीं आ रहा माता जी, आप अनम्यूट अनम्यूट कीजिए आपका। हाँ हाँ हाँ
हरे कृष्णा हरे कृष्णा। तो शुरू से पढ़ूं प्रभु फिर?
हाँ, जो व्यक्ति, यस यस।
जो व्यक्ति निर्विशेष ब्रह्म ज्योति तेज में लीन होने की कामना करता है उसे वेदों के स्वामी भगवान ब्रह्मा या विद्वान पुरोहित बृहस्पति की पूजा करनी चाहिए। जो प्रबल काम वासना के इच्छुक है उसे स्वर्ग के राजा इंद्र की, और जो अच्छी संतान का इच्छुक हो उसे प्रजापतियों की पूजा करनी चाहिए। जो सौभाग्य का आकांक्षी हो उसे भौतिक जगत की अधीक्षिका दुर्गा देवी की पूजा करनी चाहिए। और जो अत्यंत शक्तिशाली बनना चाहे उसे अग्नि की, और जो केवल धन की इच्छा करता हो उसे वसु की पूजा करनी चाहिए। यदि कोई महान वीर बनना चाहता है तो उसे शिवजी के रुद्र अवतारों की पूजा करनी चाहिए। और जो प्रचुर अन्न की राशि चाहता हो उसे अदिति की पूजा करनी चाहिए। जो स्वर्गलोक की कामना करे उसे अदिति के पुत्रों उसे उसे अदिति की पूजा करनी चाहिए। जो स्वर्गलोक की, हाँ, जो उससे, हाँ जी, जो स्वर्गलोक की कामना करे उसे अदिति के पुत्रों की पूजा करनी चाहिए।
अदिति के पुत्रों की, हाँ वो स्क्रीन बीच में आ रहा है, ओके।
जो व्यक्ति सांसारिक राज्य चाहता हो उसे विश्वदेव की, और जो जनता में लोकप्रियता का इच्छुक हो उसे साध्य देव की पूजा करनी चाहिए।
फेमस। हाँ आगे बढ़िए। हाँ,
आगे तक।
जो दीर्घायु,
जो दीर्घायु की कामना जो दीर्घायु की कामना करता हो उसे अश्वनी कुमार की कुमारों की, और जो पुष्ट शरीर चाहे उसे पृथ्वी की पूजा करनी चाहिए। जो अपनी नौकरी,
जो पुष्ट जो पुष्ट शरीर चाहता है, अभी माता जी का शरीर थक रहा है, उनको नींद आ रही है, तो क्या करना चाहिए?
हाँ,
पृथ्वी की, हाँ।
उसे पृथ्वी की पूजा करनी चाहिए।
हम्म।
आगे पढ़िए।
जो जो अपनी नौकरी पद के साथ स्थायित्व की कामना करता हो उसे क्षितिज पृथ्वी दोनों की सम्मिलित पूजा करनी चाहिए। जो सुंदर बनना चाहता हो उसे गंधर्व लोक के निवास को
आपका आवाज। हम्म हम्म।
इससे कम है।
नहीं अभी आप म्यूट हो गया था बीच में। हम्म। हाँ मन मन में मत पढ़िए, उस पढ़ के पढ़िए।
अ, तो हाँ, ये हम सम्मिलित जो सुंदर बनना चाहता हो, अच्छा नौकरी जी, जो अपनी नौकरी पद के स्थायित्व की पूजा कामना करता है उसे क्षितिज तथा पृथ्वी दोनों की सम्मिलित पूजा करनी चाहिए।
हम्म। जो जो अपनी नौकरी। हाँ।
जो सुंदर बनना चाहता है,
हाँ।
जो सुंदर बन सुंदर पत्नी चाहता है उसे अप्सराओं तथा स्वर्ग की उर्वशी अप्सराओं की पूजा करनी चाहिए। जो अन्यों पर शासन करना चाहता हो उसे ब्रह्मांड के प्रमुख भगवान ब्रह्मा जी की पूजा करनी चाहिए। जो स्थायी कीर्ति का इच्छुक हो उसे भगवान की तथा जो अच्छी बैंक बचत चाहता हो उसे वरुण देव जी की पूजा करनी चाहिए। और यदि कोई अच्छा वैवाहिक संबंध चाहता है तो उसे शिव जी की पत्नी सती देवी उमा की पूजा करनी चाहिए।
हम्म, एक मिनट ना, अभी आगे भी है।
हम्म।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा।
प्रभु जी मुझे क्षमा कीजिए, बट प्रभु जी अ, मतलब अ, मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि इस अ, अपना फोर थर्टी तक अपन कंप्लीट कर सकते हैं, क्योंकि मंदिर की काफी एक्टिविटीज रहती है ना, जैसे मीटिंग्स वगैरह भी, काउंसिलिंग मीटिंग रहती है, तो फिर वो मिस हो जाएगा, अगर हम छोड़ देंगे तो मिस हो जाएगा।
यस यस ठीक है ठीक है माता जी, हम यहीं पे रुक जाएँगे। तो अ, अगली बार से हम इसको कंटिन्यू करेंगे। तो जिनको जाना चाहिए वो जा सकते हैं।
अ,
ठीक है।
ठीक है प्रभु जी।
हाँ धन्यवाद, अच्छा हुआ आपने बताया। हम्म, ओके।
नहीं प्रभु जी, सॉरी बट वो फिर मिस हो जाती है ना क्लास की हमारी मिस होती है।
हाँ। Yes yes yes, no problem, yes yes. ठीक है। तो हम, हाँ हम अगले बार से इसको वापस पढ़ेंगे।
थैंक यू प्रभु जी। हरे ठीक है प्रभु।
तो हरे कृष्ण। तो ठीक है, अभी कुछ भक्त का सेवा होता है तो हमें स- समय का ध्यान रखना चाहिए। तो
हम्म।
तो इसलिए अभी इस पंद्रहवें अध्याय में भगवान हमें बताएँगे किस तरह से इस वृक्ष को हमें कट करना है। तो हम अगले अ, क्लास में चर्चा करेंगे। तो माता जी आपका जो सवाल था ब्रह्मा शिव जी का, तो क्योंकि ये हमारे क्लास से संबंधित है, तो मैं इसलिए भी चर्चा कर सकता हूँ। तो अगर जिनको इसका उत्तर सुनना है तो आप पाँच मिनट रुक सकते हैं, या फिर हम अगले क्लास में लें माता जी, ये अच्छा रहेगा ताकि सबको उसका फायदा होगा।
प्रभु जी जैसा आप उचित समझे, कोई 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 प्रॉब्लम नहीं।
हाँ ठीक है, मैं आपको शॉर्ट में बोल देता हूँ, फिर अगले क्लास में हम इसी शुरुआत आपके सवाल से शुरुआत करेंगे। तो जो ब- ब्रह्म ज्योति है, एक मिनट।
तो यहाँ पर एक्चुअली ये जो सदाशिव है तो ये ओरिजिनल शिव है। तो फिर आप बोलेंगे डुप्लीकेट क्या है फिर, ठीक है, इसलिए डुप्लीकेट या ओरिजिनल ऐसा नहीं होता है। <clears throat> तो आ, अगर हम देखेंगे तो ये भागवत में विस्तार से बताया हुआ है, गीता के स्तर पर या भक्ति शास्त्री के स्तर पर इतना ज्ञान आपको जाना अपेक्षित नहीं है। आप जान सकते हैं, वो अलग आपका एक्स्ट्रा एडवांटेज है। तो इसलिए क्या है कि भगवान कृष्ण है, तो भगवान कृष्ण जी जो है तो उनसे बलराम जी आते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे, आ, एक मिनट मुझे नहीं दिख रहा है। हम्म, हाँ, यहाँ पर हम देखिए ये कृष्ण भगवान है, तो उनसे जो है आ, ये बलदेव जी आते हैं या बलराम जी। ये बलराम जी से आते हैं वासुदेव, प्रद्युम्न, अनिरुद्ध, संकर्षण। आपको दिख रहा है माता जी स्क्रीन? तो इनसे फिर बाद में ये संकर्षण से जो है ये आगे चलकर फिर सदाशिव जी आते हैं। तो ये जो इनका कैलाश धाम है तो ये नित्य धाम है जहाँ पर हमेशा ये रहते हैं। और यही जो कैलाश धाम है वैसे ही जो हमारा ब्रह्मांड है तो उसके अंदर भी और एक लोकल कैलाश है, जैसा एम्बेसी होता है ना हमारा कंट्री का, वैसे तो वहां पर भी ये रुद्र के अवतार ही बैठे। हम देखते हैं गर्भोदकशायी विष्णु है, फिर क्षीरोदकशायी विष्णु है, और फिर कारणोदकशायी विष्णु है।
हम्म,
तो वैसे ये अ, सदाशिव जो है वो उनके ही विस्तार ही है शिव जी है जो हमारे ब्रह्मांड में है, ऐसा करके। तो यही उनमें फर्क है बस।
ठीक प्रभु।
हाँ, तो भगवान कृष्णा जो है वो दिव्य है, लेकिन जब वो तमोगुण के संपर्क में आता है तब वो शिव जी होते हैं, ताकि उनको सृष्टि का संहार करना है, तो इसलिए वो ऐसा करते हैं। लेकिन वही भगवान कृष्ण ही है, लेकिन तमोगुण में जो है वो तमोगुण को टच नहीं करते।
हम्म,
जब वो टच करे तो फिर वो शिव जी हो जाता है इस तरह से, या शिव जी के थ्रू वो टच करते हैं इस तरह से।
हम्म,
तो वही है। फिर जैसे हर एक एक मेन शिव जी है जो सबके कंट्रोल में, फिर बाकी हर एक ब्रह्मांड में अलग अलग शिव जी, लोकल शिव जी होते हैं। तो ये शिव है, तो इसे शिव और सदा शिव ऐसा करके। ठीक है, हरे कृष्ण।
ठीक है Prabhu ji, thank you so much Prabhu.
हाँ हाँ, तो अभी अगले बार से हम क्या करेंगे कि मैं आ, साढ़े तीन से लेकर सवा चार तक ही क्लास लूंगा, और फिर सवा चार से लेकर साढ़े चार तक हम सवाल जवाब वगैरह लेंगे। तो इसलिए सबको समय मिलेगा और समय के अंदर हमारा कार्य संपन्न होगा इस तरह से। ठीक है, लेकिन क्या है अगर हम इसको खत्म नहीं करें तो फिर वो रह जाएगा, तो एक इसमें होना चाहिए। चौदह अध्याय में खत्म हो गया और पंद्रह का शुरुआत हो गया, वही मुझे करना था। चलो, बहुत बहुत धन्यवाद। श्रीपाद की, श्रीमद् भगवत गीता की, उपस्थित
जय
जय।
जय।
गौर वृंद की, निताय गौर प्रेमानंदे, हरि हरि बोल।
हरे।
हरि हरि बोल।
हरे हम्म, हरे कृष्ण।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु।
प्रणाम। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो।
कृपा सिंधु पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः।